Very good afternoon everyone. कैसे हैं आप लोग? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है CA intermediate और एसपीसी दोनों में। अ, आप सभी जानते हैं आज आपका पहला दिन होगा, राइट? एंड आज के दिन से हमें कुछ एक निश्चय निर्धार करना होगा कि आने वाले छह महीनों में हमें क्या कुछ करना है ताकि हमारी पढ़ाई जो है, जिस मकसद को लेकर हम लोग यहां पे आए थे, वो पूरी होना चाहिए, राइट? तो कुछ दो तीन बातें which I think it's very important for you all to know right now before we uh, begin this journey, okay? So you all first get settled down. आप मतलब मैं अकाउंट्स नहीं पढ़ा, अकाउंट्स आनंद सर ही पढ़ाएंगे।
पर आपसे अच्छा पढ़ाएंगे सर।
नहीं नहीं, I just come here to talk to you, right, कि uh, थोड़ा ताकि आप सेटल डाउन हो जाए। See, it's the first day, what's important? The mindset is important. Uh, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जर्नी कैसे होगी, how difficult it is. जब आप लोग फाउंडेशन में आए थे ना, uh, मतलब आपने ट्वेल्थ पास किया, तब ऐसा लगता था कि फाउंडेशन बहुत डिफिकल्ट है। और जो लोग आप फाउंडेशन कर रहे थे और तब कुछ लोगों ने फाउंडेशन पास किया तो आपको लगता था फाउंडेशन पास हो गए आप, अच्छा आप intermediate में हैं, तो आपको उनकी बहुत इज्जत थी। तो एक समय आएगा, आप लोग को आज लग रहा हो intermediate, राइट? एक समय आएगा आप intermediate पास हो चुके रहोगे। तो जब हम लोग जो चीज करते हैं ना वो बहुत डिफिकल्ट लगती है हमें, ओके? सो उस समय के लिए लगता है। अब हमने, हम जब CA फाइनल में थे, हम, I, when I was in intermediate, तो मेरे कुछ फ्रेंड्स वो फाइनल की पढ़ाई करते थे, तो that time I think यार बाप रे मेरा भैया फाइनल में है, तो आपको आज कितनी इज्जत होगी जो फाइनल में है, है ना? और हमारी थोड़ी बहुत ज्यादा होगी कि हम लोग दोनों CA भी हैं, ठीक है, ओके। सो ऑब्वियसली आपकी इज्जत ज्यादा होती है when, when somebody is doing CA. पर क्या होता है ना, जब हम लोग कर जाते हैं ना तो ऐसा लगता नहीं CA। अब आज हमें अगर पूछेगा कोई कि CA बनना बहुत डिफिकल्ट है क्या, ठीक है, मतलब it's okay, not a big deal, right? वो हो जाने के बाद में, क्योंकि एक समय पे आपको ट्वेल्थ भी डिफिकल्ट लग रहा था, बोर्ड की एग्जाम है, बोर्ड की एग्जाम है, and you were so scared of it, right? You used to take it very seriously. तो जिंदगी का ये पड़ाव भी कटने वाला है, बट इसमें कितने अटेम्प्ट लगेंगे ये अपने ऊपर है। जाना तो फाइनल में सभी को ही है। अभी कोई एक में जाएगा, कोई दो में, कोई तीन में, डिसाइड करेंगे आप किस माइंडसेट पे क्लास में बैठते हो। अक्सर लोग कहते हैं कि कितने दिन का पीएल मिलता है, कितने दिन के रिवीजन में हम लोग, अ, पास हो सकते हैं। तो ये जो सवाल होता है आनंद सर, वही गलत होता है। छह महीने की क्लास होती है, बाद में तीन महीने की पढ़ाई होती है। लोग कहते हैं तीन महीने सफिशिएंट और इनफ है क्या? हम लोग कहते हैं तीन महीने किसने बोला, नौ महीने होते हैं, because revision और पढ़ाई तो आज से चालू होती है। तो you are having whole nine months enough to clear CA intermediate examination, जिसमें आठ सब्जेक्ट्स है, यानी कि नौ महीने हैं और आठ सब्जेक्ट है। आज के में यही आपको देंगे right from the day one, you are should start study seriously, you should take it very seriously. आपसे क्या उम्मीद की जाती है?
Being a CA intermediate student, क्या सर ये फाउंडेशन से ज्यादा लंबा कोर्स है? हाँ जी, बहुत लंबा कोर्स है। क्या इसमें बहुत डिटेल्स है? बहुत ज्यादा है। सर क्या करना चाहिए इसके लिए? इसका सबसे बड़ा जो क्वांटिटी है, इसका वॉल्यूम है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम इसका वॉल्यूम है, राइट? आपको ऐसा कभी नहीं होगा कि आनंद सर क्लास में पढ़ा रहे हो आपको समझा नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। चाहे वो जितना भी होगा, आपको ऐसा कभी भी, चाहे वो law पढ़ रहे हो अंकिता मैम से, चाहे dt आप पढ़ रहे हो, चाहे हर्षद सर से पढ़ रहे हो, आपको कभी नहीं होगा कि वो कॉन्सेप्ट समझा नहीं। क्लास में बैठने का अंदर समझेगा जरूर, पर सर फिर बच्चे इतने फेल क्यों हो जाते हैं intermediate में? ऐसा तो सिर्फ 5 या 10% रिजल्ट लगाती है। उसकी वजह जानते हो क्या है? कि कुछ लोग जो है ना, जब वो क्लास करते हैं ना, वो थोड़ा सा लाइटली लेते हैं। यानी कि होता क्या है कि आप फाउंडेशन क्लियर हो जाते हो, फिर आप अभी एक्साइटमेंट है और कुछ लोगों को ओवर कॉन्फिडेंस भी है। कितने लोग फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हुए फाउंडेशन? <clears throat> सर तादाद बहुत ज्यादा है। हाँ। ये एक होता है कॉन्फिडेंस और दूसरा होता है ओवर कॉन्फिडेंस। प्लीज ओवर में मत आना, क्योंकि फाउंडेशन वो लिटिल इजियर, ओके, intermediate के कंपैरिजन में। तो आप लोग ये समझे कि अगर हमें अगर पास होना है ना intermediate में, तो हमें फाउंडेशन में वो जो जोश है वो ठीक है, वो खुशियां है वो ठीक है, पर हमें डे वन से पढ़ाई करना है, यानी कि जो क्लास में पढ़ाया जा रहा है आपको ध्यान देना है। और दूसरी बात, जितना भी आपने क्लास में किया हुआ है, make sure you are going home and revising everything which was done in the class. ऐसा कोई दिन नहीं होना चाहिए, although it is the first day of your class, make sure जो आप घर जाओगे और you are spending 2 to 3 hours and you are revising everything. हम लोग क्लास में रिवाइज करेंगे, that is not an issue, but आपका एफर्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक ही चीज याद रखें, जितना आपने आज पढ़ाई किया है क्लास में, चारों सब्जेक्ट का मिला के आप उसको घर पे पढ़ोगे तो फिर आपके लिए जो आखिरी के 3 महीने होते हैं ना, फिर वो 3 महीनों में भी आपका सब कुछ हो जाएगा। अगर आपने सिर्फ क्लासेस करी और घर जाके आपने आराम किया तो फिर ये प्रॉब्लम आज नहीं होगी, ये प्रॉब्लम आखिरी के 3 महीनों में होगी। और आप कहेंगे सर एक ग्रुप दे दूं, मुझसे होगा नहीं, क्योंकि आप सेकंड ग्रुप की क्लास करोगे तो आपको लगेगा यार मेरे ग्रुप 1 की क्लासेस हो गई, क्या मुझे याद आएगा क्या? याद उन सभी लोगों को आएगा जिन्होंने रेगुलरली क्या किया हुआ है। और साथ साथ में आनंद सर से लेकर हर कोई सब्जेक्ट की 5 टेस्ट आपकी होने वाली है। तो 5 टेस्ट क्यों लेते हैं? जो रोजाना आप पढ़ोगे वो एक बार है, और टेस्ट के पहले दिन पढ़ोगे वो दूसरी बार है। Getting my point? तो जस्ट मेक श्योर गाइस कि हम लोग को क्लास के साथ में 6 महीने में ना कि सिर्फ पढ़ना है, बल्कि दो-दो बार रिवीजन भी खत्म करना है। ओके एवरीबॉडी, तो ये निर्धार से ही आपको क्लास में बैठना है, तो हम लोग समझेंगे कि you will be able to get through. Okay, तो क्लास में अगर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि आपका पढ़ते पढ़ते कहीं पे डिस्ट्रैक्शन हो गया, कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि कोई थ्योरी पढ़ा रहा है, कोई कुछ आपके दिमाग में, कुछ ऐसे लोग हैं, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, कभी ऐसा होता है आप पढ़ते हो पर आपके दिमाग में कुछ थॉट चालू हो जाते हैं? ईमानदारी से हाथ ऊपर, जेन्युइनली बताओ कितने लोगों के साथ में होता है?
थॉट मत पूछना सर अभी।
नहीं, थॉट कौन से वो नहीं पूछता, वो नहीं पूछता मैं कौन से थॉट है। Let it be whatever, it could be anything, right? But दोस्तों ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं है, ये सबके साथ, हम लोग के साथ भी होती है। हम लोग जब क्लास अटेंड करेंगे आज इस उम्र में तो हमारे साथ भी होगा। उसके लिए एक सॉल्यूशन है, पता क्या है? आप जब भी कोई टीचर कुछ भी बोलता हो, आपको लग रहा है आपको नींद आ रही, एक आपका ध्यान में कुछ और आता है, टीचर बोलते हैं आधे घंटे बाद लगता है अरे यार बहुत छूट गया यार। आधे घंटे बाद आपको वेकअप कॉल आता है, अरे कोई तो यार कोई जोर से चीखा होगा या फिर आपको कुछ हमला होगा, तो यार you get to know, अरे यार मैं तो क्लास में था। So what you have to do is very simple, जो भी टीचर बोल रहा है just keep writing, make sure you are making a habit of writing. वो सर जो बोलेंगे मुझे दो चार लाइन का एक दो वर्ड तो लिखना ही है, तो लिखेगा तभी इंसान जब इंसान ध्यान से सुनेगा। तो ये सारी बातें, ज्ञान की बातें जो है आज, आज आपके लिए इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि दोस्तों आज का डे वन है। अगर मैं यही ज्ञान, ये मोटिवेशन, ये सारी बातें अगर हम लोग चार महीने बाद करेंगे तब तक तो आपका ग्रुप वन हो चुका रहेगा। दोस्तों हमें इसी अटेम्प्ट में दोनों ग्रुप देना भी है और दोनों ग्रुप पास भी होना है। इसके लिए निश्चय निर्धार तो आज से ही होना चाहिए। It is your day one. Okay, hey guys, come on. कितने लोग यहां पे हैं जो इच्छा रखते हैं कि दोनों ग्रुप इसी अटेम्प्ट में पास होना है? आपको पता है, मैं आपको बता रहा हूं, इसके प्रीवियस अटेम्प्ट में all India rank one, all India rank three, जिन्होंने एसपीसी से भी पढ़ाई की थी, आपको नाइन मंथ्स मिल रहे हैं। They got only seven months in which they have taken classes for six months. एक महीने का रिवीजन पीरियड मिला था and they have secured all India rank one and all India rank three. They scored six hundred fifty-eight marks where you require only four hundred marks. समझ आ रहा है मैं क्या बोलना चाहता हूं? इसका मतलब क्या हुआ? क्या वो एक महीने में पढ़ाई पास हुए? नहीं, उनको पहले से ही पता था कि सात ही महीने हैं और इसलिए डे वन से उन्होंने उस रफ्तार से पढ़ाई की एज if examination अगले महीने है। आपको समझ आ रहा है? इसलिए दोस्तों आप सभी लोग पास होंगे इसी अटेम्प्ट में, ना किसी पास होंगे बल्कि कुछ लोग रैंक भी लाएंगे अगर आपने डे वन से पढ़ाई चालू की। ऐसी मस्त मस्त आपने आपकी नोटबुक में लिखना, मस्त आपने सारा चीज जो भी है, जो स्टेशनरी है, हाईलाइटर, पेन, ये सब कुछ आपकी हर बुक इतनी सुंदर दिखे और कोई भी किधर भी ना लिखे, सब कुछ आपकी बुक्स इतनी प्रेजेंटेबल होना चाहिए। आज का डे वन है, चाहे वो law पढ़ रहे हो, चाहे आप कॉस्टिंग पढ़ रहे हो, dt अकाउंट्स, मेक श्योर आपके इसमें हर सब्जेक्ट की डिफरेंट नोटबुक्स है, ना कि सिर्फ नोटबुक्स है बल्कि आपके इसमें सामग्री लेकर बैठे हो। Make sure everything which is happening in the class, आप वो हर चीज लिख रहे हो, वो भी अच्छी तरीके से। मैं स्पेशली बॉयज को ये निवेदन करना चाहूंगा, आपकी हैंडराइटिंग वैसे बहुत वाहियात होती है और आप उसमें जब वाहियात करते हो ना, वो इतना गंदा तो बाद में आपको ही समझेगा नहीं आपने क्या लिखा हुआ है। Because ये जो आपने लिखा हुआ है which you may have to read after six months, maybe after nine months. तो मेक श्योर आप सारी चीजें डे वन से अच्छे से करो। Are you ready guys?
Sir thank you so much, है ना।
यो बड़ी सर कितने मासूम लग रहे, देखो ना एक बार।
मैं सर ये मैं दो एक महीने बाद आऊँगा ना सर, ऐसा ऐसा माहौल करेंगे ना लोग,
मेरे को वो बहुत मौका मिला, अरे मेरे को इतना मौका मिला देखने को इनको, भोले भोले चेहरे, तो इतने मासूम दिख रहे हैं।
ऐसा। ये जो है ना, एक गाना याद आता है मुझे, क्या से क्या हो गए देखते ही देखते। ये आपकी जो भोली सी शक्ल है वो सब समझ रहे हैं, ऐसा कुछ है नहीं, ये कुछ भी नहीं, ये सिर्फ डे वन का दिखावा है सर। इतना शैतान अंदर है ना इनके, वो धीरे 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 अनकंट्रोलेबल हो जाते हैं आप लोग, राइट। बट हम लोग बहुत खुश होंगे अगर आप पूरे बैच में ऐसे ही रहेंगे तो, ठीक है। एनीवेज गाइस, आपको देख के बहुत अच्छा लगा। Thank you India for giving an amazing response. जो लोग लाइव स्ट्रीमिंग में भी देख रहे हैं, बहुत बहुत आपको शुभकामनाएँ for clearing CA foundation examination. आप लोग को बहुत शुभकामनाएँ, आपका जर्नी बहुत अच्छे से बीते। और आपको मैं एक लाइन कहना चाहूंगा, इट्स अ डे वन, आपके दिमाग में बहुत सारे थॉट्स आएंगे। प्लीज अगले आठ दिन ब्रेन और दिल कुछ की कुछ भी मत सुनेगा। आठ दिन के लिए मम्मी की याद आ रही है, पापा की याद आ रही है, मम्मी का खाना, यहाँ का खाना, कुछ नहीं सोचेंगे। Next eight days keep, keep, I mean have patience, control yourself, because पहले आठ दिन आपको थोड़ा सा सेट होने टाइम लगता है। एक समय आता है जो हमने अभी हमारी जो एग्जिस्टिंग बैच खत्म हो रही, पता है क्या वो बोल रहे सर एक महीने से बैच एक्सटेंड करवा दो प्लीज, because उनको हमसे अटैचमेंट होती है वो अलग है, पर आपस में आपकी दोस्ती यारी इतनी बढ़ जाती है, because यहाँ पे दोस्ती या याराना बहुत बढ़ जाता है, तो आपको लगता है कि ये टाइम बीतना नहीं चाहिए। ये आपको आज लगेगा कि यार पता नहीं कौन अजनबी लोग हैं, ये एक भी अजनबी नहीं रहेगा। After certain point of time you all will become friends, okay. और आपको ये बहुत एरिया अच्छा लगा, आपको ये बिल्कुल, आप जितना समय घर पे नहीं बिताओगे उससे ज्यादा समय आप इस क्लास में बिताओगे, इन लोगों के साथ में बिताओगे। So please make sure you are talking to others, you are making friends, okay, ताकि सब एक दूसरे का सपोर्ट बने। Thank you so much everybody, thank you, thank you.
दोपहर का हो गया ना? दोपहर का हो गया।
मैं देखता हूँ।
यो बेब्स, अभी मेरे को बहुत स्ट्रेसफुल काम है आज, क्योंकि आज जो मैं हूँ मैं वो ओरिजिनल नहीं हुआ। So I am telling you very honestly. So आज जो मैं कुछ हूँ वो मेरे ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है तुम्हारी तरफ से कि सर एकदम फॉर्मली आओ करो, और मैं ऐसा हूँ नहीं। हाँ गुड़िया बोलो, चक्कर आ रहा है आपको? ये देखना सर, कृष्णा जल्दी से उनको उठा सकते हैं क्या कोई, आप वहाँ के फ्रेंड्स? कृष्णा उनको लेके जाओ, संतोष को भी बोल। हाँ क्या ठंड लग रही हो, कपड़े पूरे पहन के आया कर कल से।
अरे सुन मेरी बात, वो सिर्फ गानों में अच्छा लगता है, सांस में मेरी सांस मिली तो मुझे सांस आई, सफोकेशन होता है, तो वो एसी लगाना पड़ेगा, इतने लोगों में नहीं कर सकते ऐसे, प्लीज समझ मेरी बात को। मैं कैसे बंद कर दूं उसको अभी, या कम भी कर दूंगा तो बाकी के लोग वो बोलेंगे क्या करूं, पंखा बंद कर दूं। यार मेरी बात सुनो यार, आज थोड़ा जुगाड़ कर लो, ऐसा समझो कि तुम बाहर आए हो कहीं महाबलेश्वर वगैरह में, थोड़ा लगने तो कुछ नहीं मला यार, नहीं तो यार अरे भाई मत कर तू, नहीं तो पंखा बंद चालू कराते रहेंगे तेरे से। अच्छा करना है कर दिया वो बंद, ठीक है छोड़ दे अभी, और फिर वो बोलेगा साला गाली गलौज करेगा मेरे नाम से। अच्छा सुन लो मेरी बात, हाँ करवा रहा हूं भाई, करवा रहा हूं भाई, इधर के भी पंखे बंद कर, ये नहीं करने का, देखा ना मेरे को पता था ये करने के बाद मैंने ये, हाँ बोलो क्या है। अभी मेरी बात सुनते हो क्या? मेरे को कुछ बातें करने की है। मैं पहले तो बता दूं कि आज जो कुछ भी मेरा लेक्चर आप देख रहे हो ये मैं नहीं हूं, this is not me, I am not this normal, I am actually very different. और आज पढ़ाई के बारे में हम बात करेंगे, कम करेंगे बात। आ, मैं आज आपसे दूसरी बातें करूंगा क्योंकि मुझे पता है कि आपको सुबह से लेकर शाम तक अभी तक बहुत सारे लोगों ने बोल बच्चन दे दी है। <laughs> I am, I am sure about it. सब लोग पकड़ रहे, बिठा रहे और कोई छोड़ नहीं रहा है। सो, मेरी तो इच्छा जो है आपसे वो है कि मैं आपसे बात करूंगा अभी थोड़ी देर तक और बात कंटिन्यू रहेगी। तो पहले मैं आपसे एक बात बता दूं, uh, now here I start with my one by one points. So पहली तो बात यह है कि बहुत बहुत ज़्यादा धन्यवाद। uh, हाँ, पहली तो बात की बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, सभी लोगों का, क्योंकि आप सब लोग इधर आए करें। जो यूट्यूब पर मुझे देख रहे हैं उनका भी बहुत तहे दिल से धन्यवाद। जो बाजू के क्लास में मुझे बैठकर देख रहे हैं, कुड़ी सीधे बैठने लायक, जो मुझे बाजू के क्लासरूम में बैठकर देख रहे हैं, आपका तहे दिल से धन्यवाद। और मैं आपको बता दूं कुछ प्रेस्टीज पॉइंट के क्लासेस के बारे में फेस टू फेस के में। सो प्रेस्टीज पॉइंट की जो क्लासेस है उसमें भी अगर आप देख रहे होंगे तो जगह थोड़ी सी जाम पैक है, है ना। सो अब आप ये बोलोगे कि सर जगह जाम पैक है, हम, आ, इधर है आए हैं तो हमको तकलीफ हो रही, कुछ बच्चे वहाँ पर भी बैठे हैं। मैं आपको क्लियर कर दूं कि क्लासरूम के एक्सपांशन के ऊपर काम चल रहा है और इसी वजह से हमने एडमिशन को रोक दिया है। Is that okay? सो वो क्लासरूम ये वाला जो है ये एक्सपांड हो जाएगा and once it is expanded you will be able to sit little more comfortably apart from this. Second point ये है कि उसके बावजूद अगर किसी व्यक्ति को एडमिशन लेना है तो आपको एडमिशन लेना पड़ेगा वर्चुअल बैच में, जो यहीं पर चलेगी प्रेस्टीज पॉइंट में ही, बाजू के क्लास में, and I will keep coming and visiting you people. But आप मुझे ये बोलोगे ये इसलिए मेरे को क्यों एडमिशन मैंने रोका, ये मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूँ क्यों रोका था, क्योंकि मैं ऐसा कोई काम करता नहीं गलत कि जिसके अंदर मैं बोलूँ आपको ये करूंगा और फिर उसके बाद मैं दूसरा काम करूँ। बट वर्चुअल में भी एडमिशन लेने का मतलब ये नहीं होगा कि आपको वर्चुअल में ही बैठना पड़ेगा। रूल सिंपल है, जो लेट आएगा, क्योंकि क्या है सर देखो मान लो अगर मैंने इधर एडमिशन दे दी और आप एब्सेंट रह रहे हो तो मैं उन बच्चों को ऐसा नहीं बोल सकता आप उधर बैठो।
क्योंकि तुमने वर्चुअल का एडमिशन लिया तो उधर बैठो। नहीं, रूल एकदम सिंपल है। क्लास का टाइमिंग 2:15 का रहेगा, 2:15 तक जो क्लास में आकर बैठा है, और ऐसा घाई गड़बड़ मत करना, कई बार ऐसा होगा कि आप लेट हो जाओगे, कर जाओगे, इट्स ओके। तो उस दिन आपको वर्चुअल में बैठना है। तो ऐसा कोई नहीं है कि आपको हर रोज वर्चुअल में बैठना है। जो लास्ट में आएगा वो वर्चुअल में बैठेगा, राइट? बात सभी को क्लियर हो गई पक्का? दो बज के पंद्रह मिनट तक जिसका जिसका बैग है वो सीट उसकी उसकी है। दो बज के पंद्रह मिनट के बाद बैग किसी का भी हो, जो उस पर बैठा उस सीट उसकी है। मुझे लगता है ये एकदम लॉजिकल बात है, क्योंकि सेशन बैग पर जो मतलब सीट पर जो रुमाल रखकर जाते हैं ना, उनका हक है, मैं मना नहीं कर रहा हूं, मतलब तुमने एफर्ट लिया है, रुमाल रख के जाओ, बैग रख के जाओ, बट उस पर हक आपका दो बज के पंद्रह मिनट तक है। दो बज के पंद्रह मिनट के बाद में उसका हक है जो वहां पर बैठ गया, ठीक है। सो अगर मैं क्लास में घुस गया, उसके बाद में जो जहां बैठ गया बैठ गया, क्लैरिटी आ गई। मैं क्लास, अब फिर उसके बाद में क्या होता है कि वो बच्चा आता है उधर से, वो बोलेगा कि मेरे को उधर जाना, अरे मेरी क्लास देरी से शुरू होती है, इसकी वजह से ये सारा चीज करना पड़ता है, ठीक है। बाकी की और एक बात सुन लो, क्लास की कुछ चीजें बता दूं, आ, जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चालू करूँ ना? अच्छा, मैं पढ़ाई की बात नहीं करने वाला हूं, तुम रिलैक्स रहो। देखो, मुझे एक बात पता है कि आपको, ए ऑनलाइन लाइव वाले तुम भी सुनना, बहुत मजा आएगी आज, और बात भी करना मेरे साथ, है ना रसगुल्लो। तो सभी लोगों को पता चल गया, तो आज से एडमिशन वापस ओपन होंगे, but that would be virtual batch के लिए होगा। बट वर्चुअल बैच में बैठना कंपलसरी नहीं होगा, जो लेट आएगा उधर बैठेगा। Is that okay? और शायद ऐसा हो सकता है कि एक दो दिन के लिए वो डिले भी करे बैच आपकी, अ, एडमिशन देने के लिए, because we are just making it sure कि, अ, जो दूसरा क्लासरूम है, अ, जो अवेलेबल हो रहा है, वो क्लासरूम बस एक्सपांड होने में कितना समय लगेगा वो आपको बताकर काम करना ज्यादा उचित है। मतलब आप आपका कॉल ले सकते हो और कुछ नहीं। Is that okay? जिन जिन बच्चों को मैंने प्रॉमिस किया था कि जो मेरे पास पहले आकर मिलकर गए थे और मुझे बोलकर गया था कि सर मेरा एडमिशन करा देना, चिंता नहीं करना, मेरा शब्द आपके लिए फाइनल है, आपको एडमिशन मिलेगा, ठीक है। तो टेंशन, टेंशन मतलब कुछ बच्चों के मेरे को फोन कर करके अबे सुबह से इतने पैनिक अटैक में तीन तीन चार चार फोन कर देते हैं यार। मैं बोला मत ले यार लोड, मैं सो रहा हूँ अभी, थोड़ा सोने दे मुझे। मैं, मैंने शब्द दिया है वो फाइनल है, आपका एडमिशन होएगा मतलब होएगा, ठीक है। Now let's go ahead and talk about very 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 important things. तो मेरे प्यारे प्यारे रसगुल्लो, मैं आपको बताऊं, मैं इस प्रोफेशन में आया हूं क्योंकि मुझे ये बाय चांस नहीं है, बाय चॉइस है। कभी मौका मिले तो मेरे ऑफिस में ज़रूर आना, मेरा ऑफिस ज़रूर देखना, वहाँ पे कोई एसी नहीं मिलेगा आपको। हाँ, मैं एकदम साधारण सी लाइफ जीता हूँ, कोशिश करता हूँ कि और सिंपल बनूँ, और सिंपल बनने की, आ, कोशिश नहीं करता हूँ, बन रहा हूँ धीरे धीरे, क्योंकि मुझे वो लाइफ बहुत पसंद है। और मुझे जब तुमको देखता हूँ ना तो मुझे मेरे दिन याद आते हैं, पुराने वाले, मतलब इतने स्वीट लग रहे हैं। मुझे पता है तुम भरोसा नहीं रखोगे क्योंकि तुमको किसी ने लंबे अरसे से ये बात कही नहीं है, मुझे पता है वो, वो यूट्यूब वाला तो उधर जो बैठा है ना घर में, वो दिन भर डांटते रहते हैं। मैं पैदा कहीं को हुआ है उसको डाउट रहता है। तो मैं क्या पता पता है क्या, तुम सभी लोगों से बताऊं, मतलब मुझको इतने सुपर क्यूट लगते हो तुम, इतने प्यारे लगते हो। मुझे पता है तुमको ऐसा लगेगा कि मैं ना ओवर एक्टिंग कर कर ज़्यादा बोल रहा हूँ, बट जो एक दिल की बात है वो बताना चाह रहा हूँ कि you are super duper damn cute, बहुत प्यारे लग रहे हो। और डे वन तो भाई साहब सोने पे सुहागा। जो तुम तांडव मचाओगे, मतलब जो बच्चे रहते हैं ना पहले छह महीने तक बहुत सुंदर अच्छे लगते हैं, मस्त मस्त क्यूट क्यूट लगते हैं, फिर जैसे ही बच्चा एक डेढ़ साल का होता है फिर उसके बाद में वो है ना वो चालू करता है, मेरे को इधर जाने का है, मूवी में जाने के बाद में रोने का, सोने का नहीं, सब कीड़े करते हैं ना। तो तुम थोड़े से दिनों के बाद में तुम वो रूप में आओगे जब you will start giving me trouble and all. But any which ways इस क्लास का एक रूल है और वो रूल तंतो तंत पूरी क्लास पालन करेगी, इंक्लूडिंग ऑनलाइन लाइव, इंक्लूडिंग बाजू में बैठे हुए। यहां पर कोई भी बच्चा सीरियस नहीं होगा। मैं ऐसा कोई ज्ञान नहीं देना चाहता तुमको, कोई बच्चा सीरियस नहीं होगा, सब सिंसियर होंगे। सीरियस लोग आईसीयू में होते हैं, कुछ बच्चे बड़े कमी नहीं होते हैं, राइट? ये दिख रहा है मुझे थोड़ा सा, पर बोला नहीं। सर आईसीयू में नर्स होती है, कोई फायदा नहीं है क्योंकि तुम सभी लोग सीरियस हो। समझ में आ रही है? तो भाई साहब नर्स भी होगी तो कोई फायदा नहीं, because you are very serious. So इस क्लास में सीरियस बच्चे नहीं चाहिए। कैसे चाहिए? सिंसियर। तुमने देखा भी तुम कितने क्यूट लग रहे थे अभी हंसते हंसते, है कि नहीं है? अच्छा, मम्मी की जिनको याद आ रही है, मुझे वो भी बताना है, अभी धीरे धीरे करके मैं एक एक पॉइंट्स कवर करूंगा। मम्मी की जिनको याद आ रही है ना, मुझे बताओ आपको इधर भेजा किसने? किसने भेजा? मतलब घर से भाग के तो नहीं आया ना कोई? हे भाई कोई भाग के आया क्या? तो मुझे बताओ किसने भेजा? पेरेंट्स ने। तो मम्मी को किसी ने बहलाया फुसलाया होगा, ए बहुत बेकार बच्चा है तुम्हारा, भेजो इसको यहां से। मगर किसके घर में ऐसे तंबू लगा के नाच रहे भाई, बच्चा गया अभी नाचो भाई, <laughs> मजे हो गए। सभी के माँ बाप ने खुद ने छोड़ा होगा, माँ ने बहुत सेंटी सेंटी डायलॉग मारे होंगे। इसको पूछा मैंने अभी आते क्या क्या भेजा मम्मा ने, माँ ऐसी जबरदस्त चीज होती है ना, इसको पूछा, पहले ही बच्चों को पूछा क्या क्या भेजा रहे, तो बोले लड्डू वड्डू भेजे। बोले कहाँ है? क्योंकि मैं तो कभी ना हॉस्टल में रहा हुआ हूँ, हमको मिलते नहीं, जिसके लड्डू आए खा जाओ। मैं खाने के लिए पूछा कहाँ है लड्डू, और बोला कि हॉस्टल में। साला कमी ना वो जैसे फ्रेशर नहीं रहते क्या वैसा वाला है, <laughs> हॉस्टल में रख के आ गया लड्डू वड्डू। बट माँ ने खत्म हो गए, अबे कैसा भुक्कड़ा है अबे, तूने किसी को बांटे तो होंगे नहीं, सीनियर ने खाया ना। हाँ, क्योंकि मैं बोला ना जैसे मैं था मैं खा सकता था, वैसे वो खा सकते। तुम एक दूसरे का डब्बा नहीं खा सकते भाई। तुम बात करूँ क्या नहीं करूँ ऐसे संकोच में बात करोगे, फिर उसकी रुमाल मेरी रुमाल, उसका नाक मेरा नाक, सब चलता है, कोई टेंशन नहीं है। थोड़े दिन के बाद में होएगा ये, अरे सच्ची में होएगा भाई। अभी मैं बताऊं इधर होगा ऐसा किस्सा, चलो मैं माँ के पास आता हूं दो मिनट में, ऐसा होएगा किस्सा। एक हाथ बच्चे को लग गई सर्दी, अब वो रुमाल लाया नहीं है, तो वो बेशर्म के जैसे मांगेगा आपसे, वो पहुंचेगा और चुपके से दे भी देगा।
माँ देखा मैंने। फिर उसके बाद में तुम अनजाने में तुम भी वही करोगे, उसी इसी गंदा लगा है, बट ठीक है, I mean that's okay. So I was just trying to tell you about your mama, है ना। सो बेटा आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि आपको यहां पर जिसने भेजा है, आपके अपने जिगर के टुकड़े को जिसने भेजा है ना यहां पर, वो खुद माँ ने भेजा है। अब जैसे मुझे बताओ, इधर उत्तर प्रदेश से कितने लोग हैं, राइट? कितनी दूर से है? बिहार से कितने लोग हैं? ओके, मुझे एक बात, उत्तराखंड से कोई है? उत्तरांचल, उत्तराखंड नहीं? अच्छा, अभी आपने इसके पहले मैंने देखा कि मैंने पूछा कि गोवा से कौन है, हरियाणा से कौन है, कर्नाटका से कौन है, तमिलनाडु से कौन है, केरला से कौन है, and there were many people from different different places, right? Madhya Pradesh से कौन है? कितनी दूर से लोग आए इधर। भेजने वाला कौन है? पेरेंट्स। कोई भी गलत हो सकता है, कोई भी गलत हो सकता है, मैं गलत हो सकता हूं, वो गलत नहीं हो सकते। इस कलयुग में सही गुरु नहीं मिलता है अभी, माँ बाप मिलते, माँ बाप पहले से ज्यादा केयरिंग हो गए। समझ में आ रही बात ध्यान में? तो जिन्होंने आपको भेजा है, सोच समझ के भेजा है। मुझे फिर भी बताने में ये आ, गलत नहीं लग रहा है कि उसके बावजूद आप डरोगे, क्योंकि क्या होता है कि माँ बाप ने उतना एक्सपोजर नहीं दिया, पलकों पे बिछा के रखा, राइट, मतलब बहुत प्रोटेक्ट करके रखा। कितनी गर्ल्स ने यहां पर, अभी देखना जरा ध्यान से, झूठ कोई नहीं बोलता है अपनी क्लास में, एक बात ध्यान रख, कितनी गर्ल्स ने अभी तक अपनी गाड़ी में पेट्रोल नहीं भरा है? हाथ ऊपर करो। Those who have not filled up the petrol in their vehicle. ये जो विचार मैंने ऐसे मजाक में नहीं बोला, ये देख रहे हो तुम, उन्होंने हाथ ऊपर किए, थोड़े से संकोच में किए, बट there are girls, ये छोरी इधर से ही बता रही है, बोले मैं क्यों बताऊं, हाथ ऊपर नहीं गए, मतलब पेट्रोल पंप पर नहीं गए, इतने नाजों से पालते माँ बाप, पेट्रोल पंप पर नहीं गए सर, इतनी छोटी सी चीज हर आधे एक किलोमीटर में मिल जाता है पेट्रोल, क्योंकि ऐसा नहीं कि गाड़ी नहीं चलाते, गाड़ी चलाते हैं, पेट्रोल कोई और भरा था। हाँ, बॉयज के साथ ऐसा नहीं होता, बॉयज को तो ऐसे बोलते हैं, जा रे वो गाड़ी उधर लगा के ये लेके आ, बट थोड़ा होता है यार अपने साथ ऐसा, बट तुमको बहुत नाजों से पाला है, और उन्हीं लोगों ने आपको अगर यहां पर भेजा है तो उन्होंने कुछ सोच समझ के भेजा है। आपका दिल धड़केगा थोड़ा जोर से, आपको तकलीफ होगी, और हम आपके माँ बाप की जगह नहीं ले सकते, तो आपको थोड़ा सा वो संकोच आएगा। बट मैं आपको बता रहा हूं कि उसके अलावा भी एक दुनिया है, और वो दुनिया है दोस्ती की, अपने करियर के डेवलपमेंट की, अपनी प्रोग्रेस की, ये सब चीज़ें। और ऐसा धीरे धीरे हुआ था ट्रांजिशन। जब आप बच्चे थे, आप स्कूल जाना पसंद नहीं कर रहे थे। हाँ, मेरी बेटी को जबरदस्ती छोड़ के आए थे हम, तुमको भी जबरदस्ती छोड़ के। कितने बच्चे रोए तेरे स्कूल गए थे तब? कौन भाग के आया था? कौन भाग के आया था? तो स्कूल में तुम रोए, राइट? ये बाकी के बच्चे हाथ ऊपर नहीं करे, कितना झूठ बोलते साले। सो मैं बोल रहा हूं, आप रोए थे तो आपके माँ बाप ने फिर भी आपको छोड़ के आए थे। फिर उसके बाद में आपको वहां पे बहुत गंदा फील होता था, बहुत गंदा फील। कौन सी टीचर है, कैसा वॉशरूम है, शी क्या है भाई, कैसे पकड़, कितना मतलब ऐसा मेरे को लगता था, वो बता रहा हूं। वो जो उधर की क्या बोलते उसको, आया बोलते भाई बोलते, मेरे को याद नहीं आ रहा, वो उसका हाथ ऐसा रब मेरे को पकड़ दिया, मैं क्या कर रही है यार, अभी उस तरह नहीं लगाया, क्या कर रही है यार, कैसे पकड़ रही है? मैं वो क्या है, लेकर जाते थे ना दो बच्चों को ऐसे पकड़ के, अबे उनके लिए हम सामान है, ले जा रहे हाँ, बहुत प्रेम से पाला है मेरे को, ऐसा नको कर तू, बोल नहीं पाया, बस बस बता रहा हूं। तो आप तक ये बात पहुंची क्या? वो माँ बाप ने आपको स्कूल में भेजा था, स्कूल में आपको बहुत गंदा लगा था, सात आठ दस दिन प्रॉब्लम होती है, फिर धीरे धीरे वही छोटे छोटे बच्चे घर में आके मम्मी के सामने नाचती, मम्मा ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, तुम ही नाचे थे ना। You changed. So give yourself some time that you'll evolve. I don't want to start with the teaching on day one. Online live आपको भी यही बताऊंगा, आप वहां पर बैठे हो कि आज का दिन है ना, पूरा अच्छे से समझेंगे कि हमें करना क्या क्या है, हमें कौन सी गलतियां नहीं करनी है, क्योंकि गलती का पनिशमेंट छोटा नहीं होगा। इस गलती का पनिशमेंट है कि शायद तुम सीए ना बनो। अगर मेरे को याद आ रहा है, मैं उस दिन हॉस्टल से भाग जाता सोलापुर वापस, तो आज जहां पर हूं वहां पर नहीं होता। जिससे शादी हुई शादी नहीं होती, जो घर लिया वो घर नहीं होता, जो गाड़ी ली वो गाड़ी नहीं होती, जिस जिस जगह पे मैं घूमने गया वो घूमने नहीं जाता, जिन जिन लोगों से मेरी मुलाकातें हुई वो नहीं होती। तुम्हें लग रहा होगा छोटा सा इशू, छोटा नहीं, कितना बड़ा इशू था। मैं अगर उस दिन भाग जाता, उस दिन खुद पर विजय पाई, रोया, बहुत रोया, क्योंकि हमारे केस में क्या है कि पहले टिकट बुक कर, तुम्हारे जैसा नहीं है कि भाग गए तुरंत। हमारे यहां पर वो स्वारगेट पे जाओ, टिकट बुक करो, टिकट मिलेगी तो जाएंगे, वो टिकट नहीं मिली तो जय हिंद जय महाराष्ट्र। समझ में आ रही है? हम इधर ही, और फोन भी नहीं कर। अबे अभी तुम्हारे को क्या कि तुम्हारे को मम्मी को वीडियो कॉल कर कर और रोना आता है मम्मी को देखकर, मम्मी उधर से सुबह सुबह के रोती, तुम रोते। हमारे केस में ये एक हम बच गए थे कि फोन नहीं थे, तो फोन पर थोड़ी देर बात किया तो वो एसटीडी के पैसे लगते थे, थोड़ी देर रोया फिर छोड़ दिया। फिर क्या है, मतलब मेरे को आज भी याद है, हॉस्टल में सुबह सुबह के रोते रोते मेरे को नींद लग गई, कब लगी पता नहीं चला, मेरे को अभी भी रोना आता है। So I am just trying to tell you, this 7 8 10 days are going to be very very difficult for you, and I do whatever, I will still not be able to replace it. मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। ये 8 दिन तो निभाने ही पड़ेंगे, 8 से 10 दिन, उसके बाद में चीजें चेंज होगी। और मैं आपको बताऊं, जो स्वप्निल भाई बोल कर गए, बिल्कुल सही बात बोल कर गए कि जैसे जैसे 8-10 दिन के बाद में ऐसा नहीं कि चीजें बदल जाएगी, अच्छा हो जाएगा, नहीं, फिर आदत हो जाएगी। तुम पॉइंट समझे कि नहीं समझे? अभी जैसे आज बच्चा बोला खाना कैसे लगा, तो खाना आज अच्छा नहीं लगा, फिर आदत हो जाएगी, खाना वैसे ही मिलने वाला है, समझे क्या? पर फिर आदत हो जाएगी, और फिर धीरे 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 आदत ऐसी हो जाएगी कि तुमको पता चलेगा कि एक अलग ही दुनिया है, ये मजा आता है स्वावलंबी में। हम खुद के कपड़े खुद धो रहे हैं, वॉशरूम खुद साफ कर रहे खुद बॉयज, कुछ कुछ जगह पे खुद को साफ करना पड़ेगा, राइट? आपके बाकी के झाड़ू वाड़ू लगाने के काम, कुछ कुछ चीजें आप खुद करोगे, and it is amazing experience. That is a true independence actually.
पूरी इंडिपेंडेंट हो जाओगे। तो मेरी एक बात माने आप, 10 दिन तक जीवन में कोई निर्णय मत लो, क्योंकि जिन्होंने आपको यहाँ पर भेजा है वो कोई आपके दुश्मन नहीं, आपसे बहुत ज्यादा प्यार करने वाले लोग हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं, वो तब तक स्ट्रांग है जब तक तुम स्ट्रांग हो। जिस दिन तुम थोड़ा सा रोकर बोले कि मम्मा मेरे से नहीं हो रहा है, वही बोलेंगे आ जा, तब तुम मेरे को आकर बोलोगे कि सर उन्होंने भेजा भी, उन्होंने बुला रहे, उन्होंने इसलिए बुला रहे कहीं को तुम ऐसे हौले जैसे कर रहे, उनको सहन नहीं होएगा उधर, उनको दिल के दिल में पता है कि ये बच्चे को उधर ही पढ़ना चाहिए, बट वो बोलेंगे कुछ नहीं, अपन कुछ कर लेंगे उसके लिए जुगाड़। अभी मैं मेरी बेटी के लिए ऐसे सोचता हूँ, मतलब तू कुछ मत कर, मैं कमा के रखेगा तेरे लिए, तू ऐश कर, तू उड़ा बस, मैं, मैं संभालता कैसे, क्योंकि वो पता नहीं यार क्या रिलेशन, मुझे खुद को नहीं समझ आ रहा मैं ऐसा क्यों हो गया हूँ, बट ऐसा होता है। I hope you people understood this, ठीक है। तो कितने दिन तक डिसीजन नहीं लेना? ए विद्या तू भी सुन रही, विद्या मुझे सुनती है, विद्या अगर तू भी सुन रही है तो कान खोलकर सुन ले, जब भी जाएगी ना भाग के मत आना, क्योंकि तू जाओ वहां से बोलेगी ना तो मैं तेरे को पक्का लेने आ जाऊंगा, ठीक है, पर भाग के मत आना। तो सभी वो देखती है मुझे घर पर से, तो उसको मैंने बोला मैसेज दे दो। तुम सभी लोगों को बात समझ में आ गई क्या? बोले कितने दिन डिसीजन नहीं लोगे? 10 दिन, ठीक है। चलो अभी सेकंड फेज पर चले। पढ़ाई करने कितने लोग आए? <laughs> तुम्हें पता मैं क्यों हंसा? तुम करने वाले नहीं हो पर मुझे पता है। सो सुना ना, मैं दूसरी चीजें सिखाता हूँ, मैं थोड़ा सा अलग हूँ यार टीचर से, बाकी पता नहीं कुछ क्यों मुझे खुद को पता नहीं चलता है, बट मैं आपको ये बताऊंगा कि पढ़ाई करने आए हो ना तो बीच बीच में ब्रेक लेना, ब्रेक लेना समझते हो? मैं अच्छा, मैं मेरे बारे मैं बिना क्लासेस के पास हुआ हुआ सीए हूँ, मैंने क्लासेस नहीं करी, सीए हो गया, सीए अच्छा सीए मैं। तो क्लासेस से, क्लासेस में जब तुम पैसा भरते हो ना, तुम विद्या को खरीद नहीं सकते, बात ध्यान रखना, किसी की औकात नहीं है, तुम विद्या को खरीद नहीं सकते। विद्या माने नॉलेज, education. तो तुम्हारी ओ thank God I explain that now, otherwise ये क्या सोच के जाता, ये मुझे फिर आकर पूछता फिर से किसको खरीद सकते हैं। <laughs> So I am just trying to tell you, अरे कैसी बातें कर रहे हो, असली ले हो, मैं कुछ नहीं बोला। सो मैं आपको ये बता रहा हूं कि आप नॉलेज को, education के अंदर जो नॉलेज कंटेंट है उसको आप खरीद नहीं सकते, उसको आपको डेवलप करना पड़ता है, बड़ी श्रद्धा से, बड़े प्रेम से, बड़े लगाव से, लगन से, उसमें मेहनत लगती है, उसमें किसी को पैसे दो या नहीं दो चलता है। तो ऐसे दो एग्जाम्पल हमें देखने को मिलते हैं। एकलव्य, गुरु द्रोणाचार्य ने उनको कहा कि मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा। द्रोणाचार्य जी की प्रतिमा बनाता है, और सत्य है ये, प्रतिमा बनाता है और उसके बाद में सीखता है, ना पैसा दिया ना गुरु था, बट फिर भी विद्या मिली, राइट। उसी की जगह पे अगर आप दूसरे केसेस देखेंगे कि जहां पर कई सारे लोग बड़ी मोटी-मोटी रकम देकर ये कर लेते हैं, बट मोटी-मोटी रकम लेकर विद्या को हासिल नहीं कर पाते। वो बोलते कि हमें पास करा दो, अगर तुम पास होने के लिए आए हो तो मेरी जगह गलत है, मैं पास कराने के लिए काम नहीं करता, मैं तुम्हें फ्लो में लेके आऊंगा, मैं तुम्हें पढ़ना सिखाऊंगा, मैं तुम्हें उसमें एंजॉय करना सिखाऊंगा। तो मेरी क्लास में मैं कभी सीरियस नहीं होता, ना तुमको सीरियस होने के लिए बोलूंगा। हाँ, जब कभी भी मैं बोलूंगा कि चुप बैठो तो चुप, चुप बैठने का। बाकी तुमको मैं कहूंगा कि तुम नेचुरल रहो, क्योंकि मैं ये मानता हूं कि भगवान ने जब प्रकृति बनाई, नेचर बनाया, इतना सुंदर नेचर बनाया सर, आलू का बीज डाला ना या आलू का वो डाला ना अंकुर, तो आलू च निकलता। I mean I know, I know you, you, you are telling like this कि सर क्या बकवास कर रहे हो यार तुम, तू सीए कैसा है, पर मेरे को बहुत मैजिकल लगती है चीजें, मुझे सही में बहुत मैजिकल लगती है सर चीजें। मैं प्रकृति को तो बहुत मैजिकल लगती है। मैं तेरे को एक बात बता दूं, नारियल देखा है तो मुझे बताओ ग्रेविटेशनल फोर्स के हिसाब से पानी ऊपर से नीचे जाता है कि नीचे से ऊपर आता है? ऊपर से नीचे आता है। अब वो नारियल का पेड़ सर, वो कोई क्लास में नहीं जाता है, वो उगता है, बड़ा होता है, उसमें कोई मोटर नहीं लगी होती, कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती है, नीचे से पानी ऊपर जाता है सर। कोई जाता है ऊपर से ऊपर पानी डालता है क्या कोई? पानी रूट्स में डालते हैं, नीचे से पानी नारियल में जाता सर, कैसे जाता मालूम नहीं, नारियल के अंदर पानी जाता सर और मीठा रहता। तुम हंस क्या रही छोरी, वो अरे पागल हो गई है। तुमको, तुमको मैं बोल रहा हूं पागलपन लग रहा है। अबे येड़े तुम जरा, अरे तुम फील करो ना इस नेचर को, एक बार करके तो देखो मजा आएगा। अबे येड़े सुनना, वो नारियल का पेड़ थर्ड स्टैंडर्ड में मेरी बेटी आके बोली पापा trees are living things. I said okay, so living things needs to be trained. किसी ने ट्रेन नहीं किया, it is just doing it naturally. मुझे ये पता है कि मैं तुम्हें अगर नॉर्मल होना सिखा दूं ना, तुम्हें अगर इस पचड़े से बाहर निकाल दूंगा ना, तुम्हें मेरी जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हारे अंदर दिमाग है, तुम्हारे अंदर वो, वो सारी चीजें हैं जो पढ़ाई के लिए जरूरत है। रास्ते गलत चुनने से गड़बड़ हो जाती है। अरे सर, रास्ता गलत चुनना ही प्रॉब्लम है। बाकी मैं इस क्लास में सीरियस लोगों को कभी एंटरटेन नहीं करता। खुश रहो। अपनी क्लास हर रोज किससे स्टार्ट होती है पता? आज एक ही दिन फर्स्ट डे ही रहता है ऐसा ना लाइक जिस दिन स्टार्ट नहीं होती। मेरी क्लास हर रोज शुरू होगी विद अ स्माइल, और मेरे को ऐसे तुम्हारी आंखें शाइनिंग दिखनी चाहिए, ऐसे टिम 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 टिम।
समझे क्या नहीं? स्माइल करते रहने का, कि स्माइल करते रहते तो चीजें जल्दी आत्मसात होती, जल्दी इजीली समझ में आती है। जब पापा कभी फटकारते थे, डांटते थे, कभी किसी के पापा ने किसी को धोया क्या? मेरे को तो धोया, मैं तो हाथ ऊपर करूँ, वेरी गुड। किसी को बेल्ट से मारा है? <laughs> मेरे को नहीं मारा। <laughs> सो, जब पापा धोते थे तो तुमको समझ में आती थी? अगर उस समय में कोई लॉजिक सिखाऊंगा समझ में आएगा? सीरियसनेस से प्रॉब्लम हो जाती है, आप फ्लो में चीजें सीख पाओगे। अरे कितने सारे लोगों को सर मैं मिला हूं, एक मैकेनिक को मिला, ये बात कर कर फिर मैं आगे बढ़ूंगा कि हम क्लास में क्या कर रहे हैं। तुमको सेकंड पॉइंट बताया कि मैं फ्लो में लेके आऊंगा, मैं सीरियस नहीं हो रहा इधर क्लास में। तो एक मैकेनिक को मिला मैं, वो मैकेनिक का कोई मैकेनिकल इंजीनियरिंग नहीं हुआ है, बट लूम्स में वो मशीन की लूम की आवाज सुन के बता देगा उसमें क्या प्रॉब्लम है। जो इसके काम करते हैं ना इधर टू व्हीलर को रिपेयर करने के, जितने भी मैकेनिक है, किसी का मैकेनिकल इंजीनियरिंग नहीं हो, कोई ऑटोमोबाइल इंजीनियर नहीं है, बट वो गाड़ी को हाथ लगाकर देखकर उसका वैल्यूएशन बता देंगे और उसके बाद में वो गाड़ी कैसे चलेगी, क्या चलेगी, उस पर काम कर देंगे। And they are living handsome life यार, ऐसा फालतू लाइफ नहीं, पूरा खतरनाक कंट्रोल है। मैं आपको वही बता रहा हूं सर, इस लाइफ में मेजॉरिटी, क्योंकि मैंने फील किया, मेजॉरिटी लोगों को education नहीं मिलती जो मिलनी चाहिए, बावजूद उसके they are doing perfect. मैं तुम्हें फिर बता दूं और मुझे बोलने में कोई शर्म नहीं है कि तुम्हें मेरी जरूरत नहीं है, तुम खुद भी सक्षम हो करने के। बस फर्क क्या है कि अगर रास्ता गलत चुन लिए तो प्रॉब्लम हो जाएगी। और ca कोर्स में जैसे ही तुम इस क्लासरूम के बाहर निकले, तुम्हें ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जो तुम्हें ज्ञान बांटेंगे अलग-अलग। मैं टीचर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, सारे टीचर्स मुझे लगता है सही ज्ञान बांटते हैं, बट, uh, जब तुम किसी सीनियर से पूछोगे, किसी और से पूछोगे, किसी और से पूछोगे, उसमें कैओस और कंफ्यूजन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि जो वो आपके बारे में बताएंगे वो लाइफ के बारे में बताएंगे, और लाइफ के बारे में वो खुद भी जी रहे, तुम भी जी रहे हो। तुम तुम्हारे एक्सपीरियंस से जियो, उसको उसके एक्सपीरियंस से जीने दो। अगर उसमें नुकसान भी हो जाए, फेल भी हो जाओ, प्रॉब्लम भी हो जाए, फेल माने कोई एक प्रॉब्लम कर रहे थे नहीं जमा, या कोई चीज़ कर रहे थे नहीं जम रहा है, बट प्लानिंग कम से कम खुद की करना शुरू करो, क्योंकि आगे जाके काम करने वाला व्यक्ति तू है। So start doing on your own. I hope you people have understood. So second point मैंने क्या सिखाया आज आपको? सीरियस होने क्या, come with the flow, be normal, be natural. We will start the class with what? Smile. तो एक बार प्रैक्टिस करके देखेंगे। सो मैं आऊंगा, पहले पूछूंगा तो तुम देखते कैसे, जो जो बच्चा ब्रश करके आया है एक प्यारी सी स्माइल देके दिखाओ। That's lovely. So will you do that? ये वो सीरियस हो गई छोरी। हाँ, सेकंड पॉइंट के बाद में अब बढ़ते हैं हम थर्ड पॉइंट के बाद में। Are we ready? Okay. तो सीरियस लोग रहते नहीं है, और जो कुछ भी हम करेंगे वो किससे करेंगे? फ्लो से। तुम नेचुरली स्मार्ट हो, तुम्हारा स्कोर कितना है, 200 आया, 210 आया, 205 आया, उसका कोई लेना देना नहीं है मुझे। मैं क्लास में इसी तरीके से पढ़ाऊंगा कि आपको फ्लो में लेके आऊं और आप ध्यान देते देते चीजें करते चले जाना। 200 स्कोर वाले को भी समझ में आना चाहिए, 300 वाले को भी समझ में आना चाहिए, 350 वाले को भी समझ में आना चाहिए। मैं मेरे बच्चों में कोई भेदभाव नहीं करता। Now point number 3, तुमने अगर फाउंडेशन की क्लासेस किधर भी की होगी, भगवान के लिए मेरे सामने आकर किसी भी टीचर की बुराई ना करे, मैं वो व्यक्ति नहीं हूं। सभी टीचर अच्छे हैं, मैं बताता हूं प्रेस्टीज पॉइंट में भी जितने भी टीचर्स अकाउंट्स पढ़ाते हैं सब अच्छे हैं, कोई गलत नहीं है। किस व्यक्ति को किससे समझ में आता है ये इंपॉर्टेंट है। मैं मेरी जनरेशन को, मेरे विद्यार्थियों को खराब नहीं करना चाहता कि आप हर बार ये सोचते रहो कि किसी और की वजह से मैं फेल हो गया। मैं तुम्हें यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप फेल भी अपनी वजह से होंगे और पास भी अपनी वजह से ही होंगे। मैं तो सबके लिए हूं, बट अगर सारे बच्चे नहीं पास होते तो मेरी जिम्मेदारी नहीं है, और सारे बच्चे पास भी होते तो मेरी जिम्मेदारी नहीं है। तो मैं कोशिश करता हूं, बट ये सोशल मीडिया ऐसी चीज़ है कि मुझ पर भी थोड़े से कुछ प्रॉब्लम्स है। मैं कोशिश करता हूं कि मैं मेरे कोई रैंक्स क्लेम नहीं करता, ना मैंने किसी एक भी बच्चे को इस क्लास में बैठे हुए को कहा है कि आप आकर मेरी क्लास ज्वाइन करो। मैं ये एरोगेंस में नहीं कह रहा हूँ, मैं बड़ी विनम्रता से कह रहा हूँ कि भाई साहब मैं कभी किसी को नहीं बोला कि आप मेरी क्लास ज्वाइन करो, और ना मैं बोलूँगा, क्योंकि मेरी ज़रूरतें बहुत कम है और मैं निभा लूँगा आराम से, तो मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है। मैं आपसे प्यार करता हूँ और मुझे चाहिए कि जिनको भरोसा है वो आए खुद से, भरोसे से आए, क्योंकि भरोसे का गेम है, मज़ा आएगा इसमें। फिर तुम मुझे गिव एंड टेक वाली बातें करो, क्योंकि देखो sir at the end of the day तो मैं इंसान ही हूँ, कुछ गलतियां मुझसे भी होगी, गलतियां मुझसे होगी, कभी कोई चीज़ देरी से आ गया, कभी कुछ, तो तुम मुझे जब उस नज़रों से देखते हो ना तो फिर बुरा लगता है। मैं तुम्हारे यहाँ पर जब भी खड़ा हूँ, I am your father figure, मतलब मेरे को तुम सभी लोगों में मेरी विद्या दिखती है। You are like my kids. तुम्हारे मेरे एज गैप में डबल का फर्क हो गया। हाँ लगता नहीं हूं मैं, बढ़िया, it is almost time twice of your age now. You getting my point? So all I am just trying to tell you, I am your father figure now यार, you are like my kids. So मैं चाहता हूं कि हमारी वो रिलेशनशिप बने कि जिससे मैं आपको ग्रूम कर सकूं। तो फिर वो क्या है, जब पैसे की बात आ जाती है ना कि मैं एडवर्टीजमेंट करके तुमको बुला लूं, ये कर लूं, वो कर लूं, फिर तुम क्या बोलेंगे, ए साले चल अभी नाच, ऐसा पैसा दिया है तेरे को। मैं वो करता नहीं, मैं वो काम करता नहीं सर, समझ में आया कि नहीं? अच्छा नेक्स्ट चीज, मैं थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी में भी काफ़ी बिलीव करता हूँ, पढ़ता हूँ बुक्स वगैरह, अच्छा लगता है मुझे, कुछ कुछ कभी कभी मिला तो मौका बताऊंगा। मेरा ऐसा मानना है कि मुझे भगवान कहीं पर भी दिख सकते हैं, राइट? हर एक हर एक धर्म में आपने भी पढ़ा होगा, भगवान की मेरी फिलोसफी अलग है, उसके बारे में नहीं जाएंगे। बट जैसे राम जी को शबरी जी मिली थी, राइट? या राम जी जब नौका से जा रहे थे तो कोई और व्यक्ति मिले थे, राइट? किस व्यक्ति को भगवान किस स्वरूप में मिल जाएंगे मुझे नहीं पता, और मैं अपने आप को उस तरीके से ग्रूम करता हूं और करते रहूंगा कि मुझे आपके अंदर भी भगवान दिखते हैं। समझ में आ रहा है? मैं आपको कभी जज नहीं करूंगा, ये मेरा आपको वचन है। इररिस्पेक्टिव ऑफ your score, आप क्या करते हो। अरे कितने बच्चे इधर सिगरेट पीते दिखते हैं, हालांकि लगता बुरा, ऐसा नहीं कि नहीं बुरा नहीं लगेगा, बट मैं उसमें कुछ कर नहीं सकता हूं। और उसके बाद में कभी आंखें ऊपर नीचे करोगे ऐसा कुछ नहीं। कुछ बच्चे क्लास में अननेसेसरी ज्यादा मस्ती कर लेते हैं। मैं क्लास में जो बोलने के बाद में मैं वहां बात खत्म हो गई, मैं नीचे जाने तक मुझे याद नहीं रहता मैंने क्या कहा था, कि मैं याद करके थोड़ी ना आया हूं सारी चीजें। सो मैं नीचे जाने के बाद मैं अलग रहूंगा। तो मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको कभी जज नहीं करूंगा, और आपके अंदर मुझे ईश्वर का वास दिखता है और वो दिखना भी चाहिए, क्योंकि कल को बाहर कहीं कोई मुझे व्यक्ति मिल जाएगा और साला मैं उसकी हेल्प नहीं कर पाऊं या उसमें भगवान नहीं दिखेंगे तो क्या मतलब है। तो जैसा मैं यहां पर हूं वैसा ही घर पर हूं, वैसे ही बाकी की जगह पर भी रहने की कोशिश करता हूं। मुझे इसमें जीने में बहुत आसानी लगती है, मुझे बहुत ईजी लगता है। कहीं कुछ चीज़ याद नहीं करनी, कहीं किसी को कुछ क्या बोला कुछ ध्यान नहीं रखना, क्योंकि जैसे हो तुम वैसे हो। तो मैं मैंने नेचुरल फ्लो में रहने की कोशिश करता हूं। तो आपको यही बताने की कोशिश कर रहा हूं, मुझे आप सभी बच्चों में ईश्वर का वास दिखता है। कोई भी बच्चा मेरे पैर नहीं छुएगा, मुझे नहीं पसंद। आशा करता हूं आप इस बात का सम्मान रखेंगे, आप मेरे पैर नहीं छुएंगे, मुझे नहीं पसंद है, ठीक है। तो कोई मेरे पैर नहीं छुएगा, किसी टीचर की बुराई नहीं करेगा, क्योंकि अगर मैं उसको बढ़ावा देता हूं तो मैं भी एक गलत टीचर हूं और मैं अच्छा टीचर बनना चाहता हूं। मेरे पास बच्चे कितने उससे फर्क नहीं पड़ता है, मुझे टीचर अच्छा बनना है और मैं उसके लिए आया हूं। तो मैं आप सभी लोगों को बता रहा हूं, कोई किसी की बुराई नहीं करे। आपको जब कभी भी हेल्प की जरूरत होगी तो मेरा ऑफिस है, मैं अलग यहां पर सीए विद्या के ऑफिस में बैठता हूं, आप मुझसे आके बातें कर सकते हैं। मैं कभी जल्दबाजी नहीं करूंगा, आपके साथ बात करूंगा तो इत्मीनान से बैठ के बात करूंगा, शायद फोन नहीं उठाऊंगा, शायद बाकी के काम नहीं करूंगा, ये आप बिजी रहूंगा तो ये बोल दूंगा कि मैं वापस कभी आऊंगा। बट अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो और अगर आपको लगे कि मैं आपकी हेल्प कर सकूं तो जरूर आके मिलिएगा। मैं कोशिश करते रहता हूं कि मैं मेरे बच्चों के हेल्प आऊं, क्योंकि देखो सर अभी क्या है, बिल गेट्स क्या करते हैं, इतने पैसे कमाए, what is he doing, what is Bill Gates doing, charity. What is this guy doing, क्या नाम उनका, वो Warren Buffett, charity. What is Azim Premji doing, what did King Ashoka did, he converted into monk. तुम्हें लगता होगा मतलब मैंने अभी जिस तरीके से तुमने प्यार बरसाया है मुझ पर, इतने सालों से बरसा रहे हो कंटिन्यूअसली, तो यार अब स्टेबल है लाइफ में, ऐसा कोई टेंशन नहीं है। अब मुझे एक्चुअली पढ़ाने में मतलब अब वो, और I will tell you, I am a zero debt person. Zero debt person समझ में आता है, मेरे ऊपर कोई लोन नहीं है, लिया नहीं मैंने जानबूझकर, क्योंकि जो मेरे बच्चे जिनको मैं पढ़ाता हूं उनसे फिर वसूलने की भावना नहीं चाहिए, तुम समझे। जब तुम्हारे ऊपर इंटरेस्ट का मीटर चालू है ना, तब तुम्हारे को डर लगता है, अरे पैसा तो कैसे तो जुगाड़ करना पड़ेगा। मेरे को कोई टेंशन ही नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। तो I have got a zero debt on my life. So that is the reason I am just trying to tell you, you know, you will be like my kids. I have made all those arrangements for the sake कि भाई साहब सादा जीवन जीऊं और आप सभी लोगों में मुझे जब तक विद्या नहीं दिखेगी मैं काम नहीं कर पाऊंगा। तो आशा करता हूं कि आप भी उसी तरीके से रिस्पॉन्ड करेंगे और उसी तरीके से रहने की कोशिश करेंगे कि हम दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन जाए। हैप्पी?
गुड। तो क्लास किससे स्टार्ट होती है? और जब कभी भी बीच में कोई प्रॉब्लम होगी, और जो कि होगी 100%, क्लास कभी कभी डिफिकल्ट जाएगी, और मैं बोलूंगा कि प्यारी सी स्माइल, तो क्या करोगे फिर? स्माइल। ऑनलाइन लाइव के बच्चों से बता देता हूं, गधेड़े बच्चों, गाउटी बच्चों, उधर बैठे ले हो ना, तो मैं बोलूं स्माइल करने का तो करने का, मैंने बोला प्रॉब्लम सॉल्व करो तो करने का, मैंने बोला सीधा बैठ तो सीधा बैठने का, सब काम करने का और इज्जत से करने का, ठीक है? ऑलराइट, रतन टाटा या नाम भूल गया मैं। चलिए अभी आगे। Sir your hair style is so good, ये मेरा आलस है बेटा, <laughs> एक्चुअली मेरा आलस है, कभी बताऊंगा इसकी बात। चले फिर अभी आगे, आज थोड़ा सिलेबस की तरफ मूव कर ले क्या, उसके लिए आए हो ना? मैं कुछ पॉइंट्स तो नहीं भूला, हाँ एक दो पॉइंट्स और भूल गया मैं। जब आप अकाउंट्स पढ़ोगे ना तो तुम्हें पता है मेरे पास पैसे जितने भी है कहाँ से है? अकाउंट से। अकाउंट्स पढ़ा है ना, क्या फिर क्या है? कितने के घर में उनके पापा मम्मी का बिजनेस है? लक्ष्मी पूजा करते हो आप? फिर वो बिजनेस के औजारों की पूजा करते हो? मैं भी अकाउंट्स की करता है। और जिसको पूजा करते हैं उसका कोई कुछ गलत काम करे तो अच्छा लगेगा? सपोज मान लो तुम्हारी साड़ियों की दुकान है, सपोज सपोज तो साड़ियों की दुकान में वो साड़ी पर आकर बैठ गया कस्टमर, कस्टमर है तो क्या हुआ, साड़ी पर आकर बैठ गया, तो बोले कोई बात नहीं बैठो ना सर, और, और एक लाके दूं क्या, इधर बाजू में थोड़ा बैलेंस नहीं हो रहा है। <laughs> So will you do that? So what are you gonna do?
I will tell him not to sit on.
ऐसे प्रेम से बोलेगा? हाँ, हे डोळे आहे का नाही, दिसते का नाही, एड्या उठी कडे शेमड्या, अब मैं वो शब्द नहीं बोल रहा है, कुठे टेकून बसलाय, हाँ मैं बोल नहीं रहा है, but I think you will speak like that.
एक बार, एक दो बार।
काय कर, कैसा बैठा है एड़ा, एड़ा है क्या, उठ यहां से। वैसा ही अगर तुम अकाउंट्स में सॉल्व कर रहे हो क्वेश्चन, अगर तुम स्केल यूज नहीं किए, पेंसिल यूज नहीं किए, तो मैं तुम्हें जलील करूंगा, ठीक है? तो अगर अकाउंट्स करने का है तो उसको जिस प्रेजेंटेशन में चाहिए उस प्रेजेंटेशन में करना पड़ेगा। बुक बिल्कुल एकदम सुपर क्यूट तुम्हारे चेहरे जैसी दिखनी चाहिए। और मुझे पता है पहले दो तीन दिन लिखोगे तुम, सर नैरेशन भी लिखने की है, फिर धीरे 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 वो क्या लिखा है वो समझ में नहीं आता। सो आप सभी लोगों को एक बात बता दूं, scale, pencil, foolscap book, not to use margin. These are few of the important things which you should bear in your mind and which you should take care of this thing very carefully. Class का medium of language will be Hindi plus English.
The figures which I speak, जो फिगर्स बोलूंगा वो ऑलवेज इन इंग्लिश। 10,000 समथिंग, 10,000 नहीं बोलूंगा, 4,000 नहीं बोलूंगा, 4,000 बोलने की कोशिश करूंगा। कभी-कभी मुश्किल हो जाता है, वो भूल जाता हूं मैं, तुमको याद दिलाना। जो कोई भी साउथ इंडिया से है या जिनको भी प्रॉब्लम है तो उस केस में आपने चिंता नहीं करना, you just need to tell me and I will take care of those stuff. Point copied. So मैं फिगर्स इस तरीके से बोलूंगा। किसी को हिंदी नहीं आती ऐसा? हिंदी इल्ले थोड़ा आता तो मैं थोड़ा थोड़ा ही बोलेगा, बट अगर नहीं समझा तो तुम मेरे को थोड़ा थोड़ा पूछने का, क्योंकि ये बाकी के बच्चों को हिंदी आती ना, तो I will keep explaining and don't think that कि you are bothering me in the class. I will still man. You have seen my demo, good, thank you. बोल रहा है मैं पूरा प्रिपेयर्ड हो क्या है, तो क्या बता रहा है मेरे को, एड़ा है क्या? मैंने उसको बोल दिया, एक वरदान दिया, वो नहीं माना। अभी अगली बार पूछा मेरे को, you have seen my demo sir, मैं बोलेगा सर। देख, shall we go ahead now? Uh, ये एक पॉइंट हो गया, मेरे को किसके बारे में बात करनी थी? Uh, we have already spoken about what scale, pencil and not to use the margin and use it properly. अब क्या पॉइंट था सर उसके बाद में जो अपनी क्लास में करते हैं? हाँ, क्लास में सोना अलाउड नहीं है मेरे। आज बैठे हो तुम, ये जैसा बैठा है ना, डेमो देख लो, ये ऐसा ऐसा अलाउड नहीं है। हाँ ये देखा, ऐसा अलाउड नहीं है। थोड़े से दिन कंसेशन देगा, फिर नहीं देगा। Why I am not gonna give you this concession? क्योंकि ऐसा बैठने के बाद में धीरे धीरे वो एक माहौल बनाते हैं हम कि जिसमें अप्सरा आली उधर चले जाते हैं हम। So I am not gonna allow you doing that. You can not put your hands like this, right? Jin Jin girls को बालों में प्रॉब्लम है, डैंड्रफ है, use good shampoo, but I will not allow you to split your two hairs like this. Manicure pedicure इधर नहीं करने का, मैं नहीं अलाउ करता। मैं जैसा दिख रहा है वैसा नहीं, मैं पढ़ाई में बहुत सीरियस है भाई। तो मैं तुमको बता रहा है, तुम्हारे बाल नहीं संभलते होंगे, टाइट बांध के आने का, जैसे स्कूल में जाते थे। सर चंपू लगेगी, लगने का कुछ नहीं, इधर बालों को हाथ नहीं लगाने का, एक हाथ बार ठीक है, खुजली उजली हो रहा है, अच्छा तेल वेल, जा जो करने का ट्रीटमेंट कर क्या। अरे तुमको लग रहा है मैं एड़े जैसे ओवर एक्टिंग करके बातें कर रहा, but this is what people keep doing it. मैं बाकी की नाक में उंगली उंगली की तो बात ही नहीं कर रहा है, <laughs> बहुत लिमिटेड बातें कर कर खत्म कर दी मैंने। आशा करता हूं कि हफ्ते के बाद पहुंच गई है। अच्छा ये हो गया, एक तो मैं क्लास में सोने नहीं दूंगा, ठीक है। दूसरी चीज, कोई भी बच्चे को मेरे क्लासरूम में खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, यू कैन ईट। अगर तुम कभी कुछ खा रहे हो, मैंने तुमको देखा तो ऐसा नहीं कहूं मैंने आज तक कभी भी किसी के डब्बे में से कुछ चुरा के नहीं खाया है। वो बचपन की रिसेस की बातें अलग थी, बचपन के बड़े होने के बाद में कभी नहीं खाया। प्रेम से लाके दूंगा तो कभी खा लूंगा, बट ऐसा कभी नहीं खाऊंगा सर। तो ऐसा वो संकोच में मत रहना, खा लेना आराम से, but at the same time make it a point that I mean I will not deny you doing that, but don't be like an idiot, you know, कि वो चुपा चुप आता है, चुपा चुप आता है ना कुछ तो क्या है तेरे वो चुपा चुप क्या है ना, इधर मिलने लग गया साला प्रेस्टीज में, बंद कराने के मेरे को, वो ऐसा कुछ तो इमली का कुछ आता है ऐसे करके नी करके खा रहे। अबे मतलब उससे ना भूख मिट रही, वो तो तुझे पढ़ाई नहीं करनी, अब पढ़ाई नहीं करनी इसलिए तो उसको चूस रहा है ऐसे कर करके, एंड वो बहुत गंदा लगता है यार। फिर क्या होता है, एक बच्चा इधर पढ़ा रहा हूं, अब पढ़ा रहा हूं साले को, मैं बोल रहा हूं फोकस कर, फोकस कर, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो यहां से उठेगा एकदम डॉन चौड़ा बनेगा और चौड़ा बनकर जाके वहां से कॉफी लेके आएगा। मैं बोला भाई कॉफी क्या तेरे को पढ़ा रही है क्या? मैं पढ़ा रहा हूं थोड़ा जहां पे ध्यान लगाना वहां तो ध्यान लगाना है ना। मतलब फॉर एग्जाम्पल तुम कोई चीज सीख रहे हो, बहुत डिफिकल्ट है, तो उसके बाद में क्या है, कॉफी भी क्या आएगा और कॉफी सिखा देगा, अबे एड़ा है क्या, तू थोड़ा सा खुद को ऊपर फोकस कर। बच्चों क्या करते, हाँ, टफ है। अबे मतलब मैं कसम खा के बता रहा हूं, हमारे जमाने में हॉस्टल डेज में चाय पीने का कि नहीं पीने का, we used to think a lot यार। यहाँ आजकल बच्चा पैसा उड़ा रहा है, अबे माँ बाप ने कमाया है तो वो उन्होंने कमाया है, तुम कमा कर तुम उड़ाने का, अननेसेसरी पैसा फिजूल खर्ची नहीं करने का इधर। तो मैं बता रहा हूं खाना खाओ सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपनी गांड वापस लेके जाने का, जो खाना खाया उधर गंदा हुआ वो लेके जाने का, तेवढा एक करा, तेवढा एक करा, तेवढा एक करा, बस ठीक है ना सर। तुम समझे क्या मैं क्या बोला? खाना खाए इधर कुछ गिरा वो कौन साफ करेगा? अरे मैं सीरियस पूछ रहा हूं, कौन साफ करेगा, मैं कि तुम? हाँ मेरा नाम बोले कान के नीचे जाओ निकला, तो तुम साफ करने का, तुम्हारा गंदा लेके जाने का, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट सिर्फ रिक्वेस्ट है कि वो चुपा चुप और फिर वो ऐसा क्या वो लॉलीपॉप रहती हुई हुई करके वो मत खाओ। बाकी हाँ सर मेरे को च्युइंगम खाने खा, उसको पेपर में डालकर डालो और कहीं पर रख दो, कर दो, वो करो, क्योंकि मैं कर्म पर बिलीव रखता हूं। तुमको लगेगा कि नहीं मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ऊपर बाप है सबके, ये नेचर एड़ा नहीं है। तुम जैसा काम करोगे वैसा रिटर्न आता है और हंड्रेड परसेंट रिटर्न आता है सर। ये अभी मैं बियॉन्ड डाउट हूं, तो कोशिश करना कि यहां पर किसी भी धर्म रिलीजन में देखो तो सब लोग कर्म के बारे में बोलते हैं, अच्छे कर्म करो तो फिर ये मिलेगा वो मिलेगा, एक्स वाई जेड। तुम गंदा काम करोगे, किसी को तकलीफ दोगे, तो मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट बता रहा हूं कि there would be a problem. So ये चीजें मत करना, अच्छी नहीं लगती यार। मतलब मैं क्या ये डिस्कस करेगा, बट करना पड़ेगा, मुझे पता है हर बैच में करना पड़ता है, तो this batch also, but I hope you people will cooperate on that. Next is, मेरे स्टाफ मेरे बच्चे हैं और तुम्हारे से पहले जन्मे हुए, वो, हाँ, वो आज इस लेवल पर इसलिए काम करते हैं क्योंकि शायद वो आपके जितने लकी नहीं थे, और कुछ नहीं है। मैं तुमको गारंटी से बताता हूँ कि मेरा जो स्टाफ है, they are well trained, well groomed, but at the same time financial position इतनी अच्छी नहीं थी, इसलिए पढ़ नहीं पाए, आगे नहीं बढ़ पाए। जल्दी उम्र में काम करना पड़ा, इसलिए जो काम मिला वो काम किया। मैं किसी आदमी को उसकी फाइनेंशियल पोजीशन या हैसियत देखकर उसकी इज्जत नहीं करता हूँ। मेरे स्टाफ की मेरे दिल में बहुत इज्जत है, वही नहीं तुम्हारी भी है। तो वो मेरे स्टाफ है और वो गरीब है, मतलब ऐसे लोग सोचते हैं, मैं नहीं सोचता हूँ। तो मैं उनके साथ किसी भी तरीके से बात कर सकता हूँ। पहले ही बता दूँ, बड़ी इज्जत से पेश आना। तुम जो कुछ भी इस मेरे क्लास में कुछ भी जीतना है प्रेम से जीत सकते हो। एरोगेंस है ना तो एरोगेंस की पुड़िया बनाकर कर दूँगा। एरोगेंट बिल्कुल मत होना। मेरे स्टाफ से प्रेम से बात करो, अगर कुछ कंप्लेन है तो मुझसे आकर बताओ, मैं हैंडल कर लूँगा। बट यहाँ पर कोई भी काम मेरे क्लास में सिर्फ प्रेम से होता है। तुम एरोगेंट हुए, बैंड बज जाएगी। आ गई बात ध्यान में? प्रेम से बात करना। तुम जो कोई भी रहेंगे, नवाब साहब या जो कुछ भी, अपने घर में, लाट साहब अपने घर में, यहाँ पर मैं भी आपके जैसा रहूँगा, आप भी मेरे जैसे रहने का। बात खत्म। प्रेम से बात करो, सब काम होएगा आपका, सब काम होएगा। प्रेम से बात नहीं करेंगे मैं बैंड बजा दूँगा। समझ में आ गई? अच्छा, नेक्स्ट, झगड़ा कर सकते हो तुम, करोगे, सलटाने का अपने आप के लेवल पर। बहुत एक्सट्रीम हो गया तो मेरे तक लेके आने का, बाकी भांडण करून तिकडे तिकडे उधर का उधर सलटा के आ जाने का। बात समझ में आ गई? ठीक है। हाँ, और, और, और क्या था यार, स्टाफ का हो गया। और कोई पॉइंट पूछ रहा भूल रहा हो क्या मैं? ये कितने स-, कितने सालों से मेरे साथ में रह रहा है, इसको याद हो गई अभी मेरी क्लासेस। एक आध बार मैं नहीं आऊँगा तब ये आके पढ़ा के जाएगा। हाँ भाई, और कोई पॉइंट रह गया क्या? हाँ क्या? हाँ, ब्लैक कलर का पेन अगर हो तो यूज करो। ब्लैक कलर का pen is gonna be useful to you because you are gonna write with the, uh, write in the paper like that with that. अच्छा, और किसी बच्चों को बोलना है क्या? सर हिंदी मीडियम से हूँ, ca foundation में कौन-कौन से पेपर हिंदी में आएँगे? भाई साहब मैं सभी बच्चों से बता दूँ, जो हिंदी मीडियम से हिंदी मीडियम से आगे ना कंटिन्यू करे, इंग्लिश मीडियम से करे, ज़्यादा बेहतर है। I will give you the reason why, because, uh, अब जो इंडिया की परिस्थितियाँ बदल रही है उसके अंदर बेटा जी अब इंग्लिश का आना आपको बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। इंडिया वो कंट्री बन रहा है जिस कंट्री के अंदर, uh, हम will be global supplier now, और ये जल्द होने वाला है। तुम मानो या मत मानो, तुम बहुत लकी टाइम पर अभी ca कर रहे हो। We are gonna become a global supplier now. Apple का आज ही न्यूज पढ़ा, they are shifting their whole, uh, iPhone 14 का पूरा का पूरा manufacturing in India and they will be dispatching it from India. Apple is not a small company, I mean that is in the top 10 companies of the world, and they are manufacturing their most prime mobile, most prime in India. So India is gonna become a global supplier, and when the leader come, then the others people also follow. And with the respect to China वगैरह देखोगे, चाइना में भी कुछ सालों पहले, मतलब कुछ डिकेड्स पहले इसी प्रकार की ग्रोथ देखने को मिली थी। तो चाइना वालों ने भी इंग्लिश को सीखा, हम तो नेचुरली इंक्लाइंड है, नेचुरली हमें सारी चीजें आती है, so why not to do it. It will give you lot of impetus, lot of growth. आगे की चीजें आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी, इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि you do your course in the English. इसका मतलब ये नहीं कि मेरा हिंदी के प्रति कोई रुझान अलग है। हिंदी, मराठी, इन दोनों भाषाओं पर मैं बहुत ज़्यादा प्रेम करता हूँ और, अ, ये दोनों भाषा से मुझे लगता है कम्युनिकेशन बहुत ईजी हो जाता है। उदाहरण के तौर पर ऐसा एक भी शब्द किसी भी लैंग्वेज में मेरे को आज तक नहीं मिला जो मराठी में है और जो एक मोमेंट में सारी चीजें क्लियर कर देता है। शेमड्या, इसके जैसा शब्द मेरे को बताओ हिंदी में क्या बोलोगे? नहीं बोल सकते। तो हर एक लैंग्वेज की अपनी अपनी, तो मैं आपको ये से बता देता हूं, तुम आज जाके देखना इंग्लिश में भी नहीं मिलेगा। शेमड्या क्या शब्द है, बस there is nothing else which is required. एक मोमेंट में भावनाओं को पहुंचा देता है। सो, मेरे हिसाब से आप हिंदी में मत जाइए। अच्छा, जो कोई भी वर्नाक्युलर मीडियम से है, गुजराती मीडियम से है या बाकी के मीडियम से है, अ, ये बच्चा पूछ रहा है मराठी मीडियम से, ऐसा कोई बच्चा है जो मराठी मीडियम से था, गुजराती मीडियम से था, हिंदी मीडियम से था, तमिल या साउथ इंडियन, तो ठीक है। अब देखो, किसी ने फोर्स किया था ca करने के लिए, मतलब खुद आया। अच्छा, अब इसके साथ इसकी प्रॉब्लम्स आएगी सर, तुमको बाकी के बच्चों से थोड़ी दिक्कत ज्यादा आएगी, बट उसके बावजूद अपनी गिव अप नहीं करना है, कंटिन्यू करते रहना है और धीरे-धीरे चीजें नॉर्मल हो जाएगी और things will be all fine, but you need to continue it. तुम बोलोगे कि सर 15 दिन में कुछ हो जाए, ऐसा नहीं होने वाला, it is going to take time. मैं झूठ बात कर कर कोई मतलब नहीं सर। सो आपको टाइम लगेगा, आपको कई बार ऐसा भी लगेगा समझ में नहीं आ रहा है, और वो सही भी होगा कुछ एक्सटेंट तक, बट उससे ही धीरे-धीरे आगे समझ का रास्ता होगा। जैसे हम पहले बोलते थे तोतले, तुम बोलेगे नहीं मेरे को डायरेक्टली बोलने का नहीं बोल सकता, पहले तोतला बोल, तोतला बोलते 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 फिर अपन बराबर बोलने लगे, बराबर है ना। मेरी बेटी बटन को टपन बोलती थी, टपन का है, समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात दिन में? तो ठीक है, फिर धीरे धीरे अभी बटन बोलती है बराबर, बट पहले बोलना तो चालू करना पड़ेगा ना, वो प्रोसेस तो कंटिन्यू करना पड़ेगा ना। नहीं तुम जिद करके बैठोगे मैं तो बटन ही बोलूंगा पहले, वो नहीं होना है। तो it is, it is gonna take time. Alright, uh, सुनो ना, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये एक्चुअली मैं पता नहीं कैसे भूल गया। तुम तबीयत का बहुत ध्यान रखोगे और रास्ते में कोई घाई गड़बड़ नहीं करेगा। कितने लोग टू व्हीलर पर आते हैं इधर? मेरे क्लास में लेट आए तो चलता है, कोई घाई नहीं करेगा रास्ते पर, आराम से आने का, सीढ़ियों पे आराम से चलने का। नहीं यार खाली पकड़ मेरे को नए नए टेंशन नहीं चाहिए, समझ में? और ca नहीं हुआ तो भी चलता है, स्ट्रेस नहीं चाहिए, दिमाग को शॉर्ट नहीं चाहिए। ca लाइफ नहीं है, ca is a part of life, बराबर है ना। दिमाग को शॉर्ट नहीं मारने का यार, चिल रहने का, कूल रहने का। अभी आज मुझे बता ca नहीं है तो क्या प्रॉब्लम है लाइफ में तेरे?
आज तेरी गर्लफ्रेंड है क्या? क्या प्रॉब्लम है लाइफ में? फिर साले है ना मेरे पास है ना झंडू बामगिरी करते नहीं आने का, सर मेरे से वो नहीं रहा है, मेरे को स्ट्रेस आ रहा है। कान के अभी कोई स्ट्रेस है नहीं, अभी गर्लफ्रेंड भी नहीं है इसकी, कोई स्ट्रेस है? अब वो आएगी भी और छोड़ के जाएगी भी, तो भी कोई स्ट्रेस नहीं चाहिए। अबे मैं बराबर बात कर रहा हूं यार साला, इनफैक्ट पूरा मुद्दे की बात ही मैं करता हूं साला, तुमको बराबर बता रहा हूं मैं। अभी कोई टेंशन है क्या? वो सीए नहीं, उसको क्या टेंशन, क्या टेंशन है तेरे को? तो कैसा हंसता है यार, तुम कुछ भी बड़बड़ कर दे। सीए बनना अच्छी चीज है, बट सर टेंशन आ रहा है। तो मैं बोला अपने से ऊपर कोई नहीं है, तुम सबसे इंपॉर्टेंट हो लाइफ में मेरे लिए। दिमाग को शॉर्ट नहीं मारने का, मस्ती मस्ती में जम रहा है ना, खेल खेल में जम रहा है ना, तो करने का। वो बॉक्सर को देखा है कि नहीं देखा है? बॉक्सर जाके उधर मेरे को आके बोलेगा, मैं मान लो बॉक्सर का कोच है, सो मार रहा बहुत दुख रहा है सर। अबे मत खेल बॉक्सिंग, फिर बैठ जा इधर। बॉक्सिंग खेलना है ना तो मार लगेगी, फिर उसका स्ट्रेस लेकर नहीं चलता है। स्विमिंग करना है ना, नाक और मुंह में पानी जाएगा, आंखें लाल होएगी, नहीं चलता है ऐसा, ऐसा नहीं चलता है। छोड़ दे स्विमिंग, कान में पानी जा रहा है, माथा दुख रहा है, मत जा। मैं ये बोलूंगा, बात समझ आ रही है? तो भाई साहब अभी भी कुछ नहीं प्रॉब्लम है तुम्हारे, अच्छे हो, चिकने हो, मस्त कुची कुची पाए हो। कोई ऐसा मत करो कि जिसके अंदर तुम मेरे को बोलोगे कि सर मेरे को स्ट्रेस आ रहा है। ना ना ना, आज stress sir, this age is so small, इसमें स्ट्रेस का क्या करते, कुछ नहीं, समझे? ठीक है, तुमको अंदाजा लग गया होगा मैं क्लास कैसे लूंगा। अच्छा, सीरियस लोग कहाँ होते हैं और तुम सिंसियर हो कि सीरियस हो? हम क्लास कैसे शुरुआत करते हैं? अच्छी सी प्यारी सी स्माइल के। चलो, पेन यूज करोगे? हाँ, ब्लैक। अच्छा, मोबाइल यूज करोगे? कितने बच्चे मोबाइल यूज करने वाले हैं क्लास में? Good. So silence amounts to consent. No one is gonna use the mobile, this is what I am assuming. और अगर मोबाइल किया यूज तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस पकड़े मत जाना। और पकड़े जाने के बाद में हम बहुत त्रास देते हैं, फिर हम तुम्हारे मम्मी पापा तक लेके जाते तुमको, जलील करते फिर, तो पकड़े मत जाना। अरे इससे अच्छा बता रहा हूँ, यूज मत करो ना। सो बहुत अर्जेंट कॉल था, मेरे को मालूम है कि इस उम्र में कितने अर्जेंट कॉल आते हैं। <laughs> मैं, मैं भी तुम्हारी उम्र का होके गया हूं, सो I understand. तुमको ऐसे, अरे मैं कोई लाहौटी हॉस्टल से इधर, लाहौटी हॉस्टल से है ना, तुम भी लाहौटी हॉस्टल से, आ, लक्ष्मी नहीं, लाहौटी हॉस्टल, गुड, मैं लाहौटी हॉस्टल का स्टूडेंट है, ओके। तो बहुत मस्ती करता था, तो मैं उधर का आउटकम है बाहर, तो बता रहा हूँ, तुम जो जो सोचते हो ना कि शायद सर को क्या समझेगा, सर अभी ऐसे दिखते हैं, सर को सब समझता। तो जब भी डाउट हो ना कि सर को नहीं समझेगी चीजें, सर को समझता है, ठीक है। अरे दिल्ली वालों तुमसे बात करना रह गया यार, दिल्ली के गुरुकुल में जो बैठे हुए हैं, सत श्री अकाल, राम राम, आप सभी लोगों को ढेर सारा प्यार। दिल्ली वाले गुरुकुल वाले भी देख रहे हैं, सो ढेर सारा प्यार। तो आज मैंने कोशिश करी कि भाई आप सभी लोगों के साथ एक बार रैपो जमा लूँ, वो पढ़ाई में लग जाएंगे एक बार के, तो पढ़ाई में लगते रहेंगे, फिर तुमको लगेगा मैं सीरियस है। मेरे बारे में कुछ चीज़ें और बताऊँ तो पढ़ने लिखने का बहुत शौक है, बुक्स, साइकोलॉजी बहुत पसंद है। <clears throat> ये करने के बाद में, सीए करने के बाद में मैंने साइकोलॉजी की बुक्स पढ़ी, उसके पहले भी पढ़ता था, जिससे मेरे को तो ये प्रॉब्लम थी भाई, तुम्हारे को है कि नहीं पता नहीं, तुम बहुत भारी लोग हैं। जैसे मेरे को पढ़ना बिल्कुल पसंद नहीं था, मेरे को सोना पसंद था। मेरे पापा जब बोलते थे ना, मैं मन के मन में बोलता था, मैं सीए नहीं बना या मैं पढ़ाई नहीं किया, तू तो कर ले। मैं बोलता हूँ तुम कर लेते, मेरे पीछे क्यों पड़े हैं? <laughs> ये नहीं करने का। अरे ये पाप है यार, ये एक्चुअली पाप है। अरे मैं थोड़ी ना रोका था यार। फिर वो इमोशनल सेंटर ड्रामा चालू, हमको ये प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम, पापा बराबर है, पापा मेरे को नहीं करना यार, हाँ डोंट फोर्स मी यार, come on, this is not good, but any which ways. तो तुम समझ रहे हो मेरी बात को, तो मुझे पसंद नहीं था। तो फिर मैंने समझा कि ऐसी क्या चीज़ होती है कि जिसकी वजह से आदमी कर पाता है, how do we groom, how do we think, what makes somebody what. So I started reading books and all. I am great fan of Sigmund Freud, he talks about psychology, right. उसके अलावा मैंने <clears throat> इसमें कुछ प्रोफेशनल कोर्सेज भी किए। So handwriting analysis, so I have completed all my degrees into it. Handwriting analysis मज़ा आता है, एलन पीएस की बॉडी लैंग्वेज की बुक पढ़ने में बहुत मज़ा आता है। तो तुमको ऐसे सेकंड में देखते मैं पहचान जाऊंगा तुम क्या सोच रहे हो, कैसे बैठे हो उससे, ये ऐसे, because, uh, I have studied, uh, body language also, मज़ा आता है। तो मुझे पढ़ने लिखने का शौक है, हर रोज़, uh, बिना कुछ पढ़े मैं सोता नहीं हूँ, अच्छी चीज़ें सुनने का शौक है। Uh, मैं आपको भी यही सलाह दूंगा कि keep listening to good things, keep reading the good things, cultivate this habit. You can not cultivate when you become, when you retire और when you know grow old. So cultivate the good habit of reading. छोटी छोटी चीज़ें पढ़ो, धीरे धीरे पढ़ो, अच्छा है। ब्रेक लेते रहना पढ़ाई के दौरान, कंटिन्यू पढ़ाई नहीं होने वाली, नहीं होने वाली, इल्ले नहीं होने वाली, मस्ती करते रहना, ठीक है। जितना हो सके साधारण रहना, सिंपल रहना, उसे कॉम्प्लिकेशंस नहीं होगा। मैं कैसे दिख रहा हूँ, क्या दिख रहा हूँ, भरोसा मानो क्लास में तुम्हें कोई देखने नहीं आ रहा है। So stay humble, stay normal, विनम्र रहो, समझ में आ रही है। और विद्या किससे आती है? विनम्रता से आती है, एरोगेंस से नहीं आती है। Become more and more polite toward studies, right. अगर वो स्टडीज भी नहीं आ रही ना तुम्हारे पास, उससे प्रेम से बोलने का, आ जाना, मैं कोशिश कर रहा हूँ ना, फिर वो आ जाएगी। तुम अगर ये ना एरोगेंटली इरिटेट होकर पेन फेंक ये कर, वो मजा नहीं है, हो जाएगा सब, ठीक है। तो मेरे रसगुल्ले बच्चों, अब चलते हैं आज एक नया सेक्शन बनाने को ना तुम्हारे लिए, नको सेक्शन नको नको, आज एक क्विक नोट्स बनाते हैं। एक काम करते, पेज ऐड करते, अबे ये इंटरनेट कनेक्ट हो गया, हाँ आमी जे तुम्हार छिन छिन छिन। ये संतोष सुनना, इधर आना। आ, नीचे जाके पूछ कि स्वप्निल भाई। हाँ चलो सुनते क्या मेरे रसगुल्लो? I am gonna talk to you now very भारी थिंग। एक पेज ऐड किया, हाँ लिख लीजिए टॉपिक का नाम, ए टॉपिक है सब्जेक्ट का नाम अकाउंट्स, और पहले लेवल पर हम क्या लिखेंगे, सिलेबस। सिलेबस की स्पेलिंग रॉन्ग हो गई, बहुत स्ट्रेस में हूं यार मैं। ये अभी बराबर है क्या रे? ये मैं पहले ही बता रहा हूँ, मैं आज डे वन को जैसा हूँ मैं वैसा हूँ नहीं है, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, मैं ओरिजिनल नहीं है अभी, मेरी सेकंड कॉपी बात कर रही है अभी, क्योंकि तुम कैसे बैठे हो मेरे सामने, कैसे कितने सीरियस, फिर भी आज पहली बात बहुत भारी है, हंसी तो सही है, नहीं तो ऐसे तो आज तुम काफी अच्छे हो, गुड। ए सुनते क्या, वो चिप्स में ना एनर्जी नहीं रहती, चिप्स नहीं खाने का, खाना खाने का, खाना नहीं मिला ना फ्रूट्स खाने का, केला खाने का, सफरचंद खाने का, पेरू खाने का, कळतंय काय? अरे गबाळ्या तूच खाणार इकडे मॅगी नंतर, बघा बघ बघा बघ बघा बघ, चांगला जेवा इकडे। फाउंडेशन में कितने बच्चे तेरे इधर बैठे हैं, कुछ खाते थे ना दिन भर इधर, चिप्स खा, ये खा, वो खा, अच्छा खाना खाने का इधर, समझे क्या? ये बॉडी में प्रॉब्लम रहेगी ना, फिर कैसा करेंगे परफॉर्म वो मिलिट्री में। अरे यार मैं यार, अरे कमीने आज एक तो दिन बैठ जाता साधु संत के जैसे, कैसा आदमी है यार, क्या चीजें देखता है भाई। तुम्हारे जैसे बच्चों के जैसा मैं जलील हूं। उधर बाजू के क्लास में ना कुछ पेरेंट्स बैठे हैं, मुझे बोले मेरी बेटी डर रही है, मैं उधर बैठ जाऊं क्या? मैंने बोला बैठो सर, अंकल बैठो, प्लीज बैठो आप। बोले ऐसी बातें कर रहे हैं ना, लाइक गावटी नहीं पहले पीपीटी। हाँ चलिए, ओ सर पीपीटी कहाँ है ससुरा? हम्म, सुन लो, ये कुछ जल्दी जल्दी बात करूंगा खत्म, और फिर हमारा कार्यक्रम को हम समाप्ति के पास ले जाएंगे। पहला, तुमको मेरे क्लास में क्या-क्या मिलने वाला देख लो, हुआ तो कोशिश करूंगा, पता नहीं क्यों मजा सूझ रहा है मेरे को। मतलब अरे मतलब ठीक है यार, बताना है तो तुमको मिलेंगे कलर नोट्स, नहीं ये बताना जरूरी इंपॉर्टेंट। तो जो पेनड्राइव के स्टूडेंट्स है, ऑनलाइन लाइव के स्टूडेंट्स है, इस बैच के नोट्स जो है, जो मैं अभी पढ़ा रहा हूं, आप ध्यान रखने का, ये वाली बुक आपको मिलनी चाहिए। ये इधर साइड में मैं हूं, ठीक है, तो ऐसी कितनी बुक्स आपको मिलेगी? So these are how many books? 10, पागल। ये 1 2 3 4 5 6, एक वॉल्यूम अभी तक आपको मिली नहीं है, वो प्रिंट हो रही है ताजा ताजा अभी नवीन। तो 7 वॉल्यूम्स ये मिलेगी, 7 वॉल्यूम ये मिली। और उसके अलावा आपको मिलेगा एक की नोट्स, ठीक है। इसके अलावा अगर आप पेन ड्राइव जीडी स्टूडेंट हो या ऑनलाइन लाइव स्टूडेंट्स भी हो तो आपको टेस्ट सीरीज का आंसर की शीट्स, आंसर शीट्स मिलेगी, आंसर शीट्स आपको मिलेगी जो आपको लिख कर घर से ही अपलोड करनी होंगी। ऑनलाइन लाइव की और फेस टू फेस बैच के बच्चों की टेस्ट एक साथ एक ही दिन एक ही समय पर चलेगी। बस ऑनलाइन लाइव वाले घर पर लिखेंगे और आप लोग इधर लिखोगे। जब आपकी टेस्ट होगी तब आपको पेपर इधर दिए जाएँगे, तो वो पेपर फेस टू फेस के बच्चों को अभी नहीं मिलेंगे, वो क्लास में डिस्ट्रीब्यूट किए जाएँगे। Point clear? Point clear? तो बुक्स कितनी मिलने वाली? 7, और ये एक बुक और मिलेगी। और इस बुक के अलावा जो ऑनलाइन लाइव है और जीडीपीडी के बच्चे उनको मिलेगा टेस्ट सीरीज का एक बंच। और तुम सभी लोगों को, आ, टेस्ट सीरीज का बंच छोड़ के बाकी सब चीजें मिलेगी। टेस्ट सीरीज का जो कुछ भी पेपर है वो आपको ऑन द स्पॉट मिलेंगे। Point clear? Okay. So you will be first having the colour notes. ये चलना, हाँ, so these are the colour notes. अब इसके साथ में अपन एक बार सिलेबस लिख लेते हैं। तो वॉल्यूम 1 में आपका क्या क्या है? Profit prior to incorporation, profit prior to incorporation. हाँ बेटा लिखना तो पड़ेगा आज, मुझे पता है बहुत सालों बाद लिख रहे हैं अपन, लिखना तो पड़ेगा बेटा आज, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे लिख बेटा, उंगली का ध्यान रखना, नहीं तो काफी दिनों से लिखा नहीं है, टूट जाएगी। Profit prior to incorporation. Sir Gurukul Delhi में आप कब आओगे? जल्द आएँगे मेरे राजा बेटा, वहाँ के दही भल्ले खाने आना है मुझे पहले। So profit prior to incorporation लिख दिया क्या भाई? ओके, सेकंड वॉल्यूम के अंदर आपको मिलेगा इंश्योरेंस क्लेम, इंश्योरेंस क्लेम। सेकंड है इंश्योरेंस क्लेम, थर्ड है इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग, पानी देना, investment accounting, redemption of debenture, redemption of debenture, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर लिख लिया पिल्लू, वेरी गुड। रसगुल्लो आगे बढ़ते हैं। थर्ड यूनिट में आपका आएगा company final account. Third unit में आपका आएगा कंपनी फाइनल अकाउंट। इसमें एक ही है यूनिट, एक ही चीज है, कंपनी फाइनल अकाउंट। अबे पहले पन्ने पर लिखना है, वो डेमो देखने क्या है तो कहीं को बैठने का है, यूट्यूब पर देखने का है, फिर बुक तो लेके आने का है। कंपनी फाइनल अकाउंट बोलना पड़ता है पहले पेज पर लिखना है। अभी ऐसा टोच के नहीं बोलेगा ना, फिर कहीं पर बेंच पे लिखना चालू हो जाएगा, थोड़ी देर बेंच के बाद में आगे लिखना चालू हो जाएगा, अरे पेज खत्म हो गया। आगे चलते क्या भाई, कंपनी फाइनल अकाउंट्स डन क्या? Then next departmental accounting, departmental accounting Dhruv Patel अपन बाद में बात करेंगे बेटा थोड़ा सा, है ना। डिपार्टमेंटल अकाउंटिंग और कौन सा है बेटू जी? ब्रांच अकाउंटिंग लिखा क्या? Departmental and branch accounting. फिर मेरे छोटे छोटे मटर पनीर आगे आएंगे। Redemption of preference shares, redemption of preference shares, redemption of preference shares, ठीक है। Bonus shares, bonus shares, cash flow statement, cash flow statement, cash flow statement, CFS. ये यूनिट किसमें बेटा जी? 5। Now unit 6, hire purchase, hire purchase, hire purchase. Next preparation of accounts, preparation of accounts from incomplete records, preparation of accounts from incomplete records, ठीक है बच्चों, preparation of accounts from incomplete records, that is single entry also you can call it as. These are 6 volumes, okay. And apart from that you will be having this, uh, last volume which talks about AS. So उसके अंदर AS का यूनिट 7 जो है उसके अंदर लिख लीजिए क्या क्या है। Introduction to AS, introduction to AS, introduction to AS. Next framework for introduction to AS, लिखा introduction to AS. Now next framework लिख दो सिर्फ, आगे मत लिखो बस ज्यादा, फ्रेमवर्क लिख दो बस, framework.
सो यूनिट 7 में इंट्रोडक्शन टू एएस, फिर क्या है framework. Next AS one disclosure of accounting policies, AS one disclosure of accounting policy, AS one disclosure of accounting policy, वहां नहीं लिखा है, मैं बोल रहा हूं और मैं सही बोल रहा हूं। AS one disclosure of accounting policy, AS two valuation of inventory, AS two valuation of inventory, AS two valuation of inventory, AS three cash flow statement, AS three cash flow statement, AS three cash flow statement, AS ten PPE लिख दो अभी, पीपीई माने property plant and equipment, AS ten PPE प प अ PPE, AS eleven, AS eleven effects of changes in, effects of changes in foreign currency exchange rate, effects of changes in foreign currency exchange rates, actually foreign currency, currency transactions को किस तरीके से अकाउंटिंग करते हैं उसके बारे में मैंने शॉर्टकट में बताया। AS twelve effects of changes in foreign currency rates लिखा मैंने, है ना। Now next AS twelve government grants, AS बारह government grant, AS twelve government grant लिखा पिल्लू। AS thirteen, AS तेरह investment accounting, AS thirteen investment accounting, AS sixteen सोलह का डोला borrowing cost, borrowing cost, AS sixteen borrowing cost, borrowing, borrowing, B O R R O W I N G, borrowing, you understand borrowing, borrowing cost, happy, AS सोलह बोरोइंग cost लिख लिया क्या रसगुल्लो? इतने सारे सिलेबस देख लो एक बार, देख लिया क्या? सुन लीजिए। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि सर एक, अ, यूट्यूब के किसी बच्चे ने पूछा कि सर मेरे पास पुरानी बुक है तो चलता है क्या? बेटा जी पुरानी बुक के साथ आपको एक एडिशनल बुकलेट मिलेगी तो वो चल जाएगा। एडिशनल बुकलेट की जनरली आपको पीडीएफ भेजी जाती है। ओके, सो मान लो अगर आपके पास पुरानी बुकलेट है तो पुरानी बुकलेट के साथ आपको पीडीएफ मिलती है एडिशनल बुकलेट की, तो वो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, that is also perfectly fine. उसमें जो एडिशनल पेजेस जुड़ते हैं वो है। नेक्स्ट, मैं कुछ चीजें बहुत क्लियर कर रहा हूं, ध्यान से कान खोलकर सुनना। सर क्या मुझे मॉड्यूल रेफर करना चाहिए क्या?
सो मेरा आंसर क्या है मैं बता रहा हूं। अगर आप मुझे ये पूछ रहे हो कि क्या सारा आपने सारे क्वेश्चंस मेरे कवर करा लिए क्या, the answer is yes. But sir module refer करना चाहिए क्या? एक विद्यार्थी की निशानी होती है रिसर्च, उसने जरूर देखना चाहिए। उसने कभी ऐसे डिपेंडेंट नहीं रहना सिर्फ कि नहीं सर ने बोल दिया तो बात खत्म। मैं तो बोलूंगा कि जब आप मॉड्यूल ओपन करोगे और देखोगे कि हाँ ये मुझे प्रॉब्लम आ रही है, तो then you will feel happy. So मैं आपसे फिर दोबारा बता रहा हूं, मेरी बुक्स सफिशिएंट है क्या? Answer is a big 100% yes, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर क्वेश्चन आएगा तो यहीं से आएगा, दूसरी जगह से नहीं आएगा, ये मैं वचन दे रहा हूं। मैं ये वचन नहीं दे सकता 100 ऑन 100, बट मैं आपको गारंटीड बता रहा हूं 80 टू 90 मार्क्स के जितने भी प्रश्न हैं एग्जैक्टली इसी टाइप के आएंगे आपको। सेकेंड चीज, इसके अंदर जितने भी प्रश्न है क्या हम सॉल्व करेंगे या क्लास में? The answer is yes. और उसको बनती कोशिश मैं ये करता हूं कि मॉड्यूल के फॉर्मेट के हिसाब से आपको लाइन अप करके सिंक करके बता दूं। जब मॉड्यूल एक ही प्रश्न को दो तीन अलग फॉर्मेट में करती है तब मैं दिक्कत में आता हूं, otherwise I make it in the same format, so you don't have to worry. So whether the material is sufficient, yes. इसमें कौन से कौन से क्वेश्चंस कवर होंगे? मॉड्यूल, रिवीजन टेस्ट पेपर जिसको हम आरटीपी बोलते हैं, past exam question bank including the last paper which has happened in November, अभी कौन सा है, सॉरी मई, मई 22 का भी पेपर इसके अंदर कवर्ड है। इसके अलावा राजा बेटा जी आ, आपके मॉक पेपर जो आते हैं इंस्टीट्यूट के रेगुलरली, मॉक पेपर भी इसमें कवर्ड है, और कुछ एडिशनल प्रॉब्लम अगर मुझे कुछ कॉन्सेप्ट बिल्डर के लिए लगे तो सारी प्रॉब्लम्स है। सो मटेरियल सफिशिएंट है क्या? Yes. Should you go for it? अगर अपने विद्यार्थी को जीवन रखना चाहते हो, क्योंकि मैं खुद सेल्फ स्टडी करके पास हुआ हूं, तो इससे बड़ी ब्लेसिंग क्या होगी कि तुम खुद से भी कुछ चीजें समझ सकते हो। देखो यार, मैं नहीं चाहता कि तुम डिपेंडेंट बनो मुझ पर। एक अच्छा शिक्षक वो होता है जो इंडिपेंडेंट बनाए। तो मैं तो हमेशा बोलूंगा ओपन करो। ओपन बुक्स इसके लिए मत करना, मतलब किसी और की भी क्लासेस की बुक ओपन करो, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा काम है, करो, बट इसके लिए मत ओपन करना कि कंपेयर करो, क्योंकि उसमें आपके पास जो सबसे स्केर्स चीज है ना वो है टाइम। सर देखो बताना नहीं चाहता, बट यही बुक्स पढ़कर ए आर वन भी आया, यही बुक्स पढ़कर बाकी के ए आर भी आया, यही बुक्स पढ़कर बाकी बच्चे फेल भी, तो इसमें है क्षमता कि हो सकता है आराम से। सिर्फ मैं आपको बताने की कोशिश क्या कर रहा हूं कि आपके पास जो सबसे स्केर्स रिसोर्स है ना वो टाइम है, उसको बराबर से यूज करो। और कंपैरिजन कंपैरिजन करने में तेरा कुछ फायदा नहीं है, तेरा सिर्फ नुकसान ही है। आशा, आशा करता हूं कि आप तक ये बात समझ में आ रही है मेरी। तो मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूं कि मॉड्यूल पहले रेफर करना, अगर गुंजाइश बने, टाइम एक्स्ट्रा मिले तो मॉड्यूल जरूर रेफर करना, मजा आएगा आपको। और जब वो क्वेश्चंस देखोगे हाँ मुझे आ रहे हैं, so nothing like that, is that okay? क्या सर हमें आईसीएआई के कोई भी एग्जाम्स आए नए मॉक पेपर वो देने चाहिए क्या? यस, क्योंकि इसमें दो चीजें इंक्लूड नहीं होगी। एक आपके एग्जाम के पहले आने वाली आरटीपी इसमें नहीं होगी, और आपके एग्जाम के पहले आने वाले मॉक पेपर इसमें नहीं है, क्योंकि अभी तक वो रिलीज हुए ही नहीं है। तो वो 110% जरूर आपने देने चाहिए। क्या मेरी बात आप तक पहुंची? मगज में, दिमाग में, भेजे में? तो ये चार चीजें आपके इसमें नहीं होगी। एक आरटीपी जो अभी आने वाली है, एक मॉक पेपर जो आने वाले दो, और एक एग्जाम पेपर जो आने वाला है अभी, राइट? आपके एग्जाम के पहले एक एग्जाम होगी ना, वो चीज जरूर करना। Is that okay? पढ़ाई डे वन से ही शुरू रखना, टेंशन नहीं लेना। आगे बढ़ते अभी की नोट्स हो गए। अच्छा, बुक्स का एक फॉर्मेट मुझे आपको बताना था।
सो आपकी अगर बुक्स देखेंगे, आपके पास बुक्स है? अच्छा, तो ये बुक्स देख लीजिए। इन बुक्स में नीचे अगर आप देखेंगे तो एक, अ, कॉलम बना हुआ है, खाली जगह। हर एक क्वेश्चन के नीचे आपको एक खाली जगह मिलेगी। मैं आपको बताता हूं, मतलब मेरी जो कुछ एक बुक्स बताता हूं। जैसे बुक देख रहे हो आप, इसके अंदर फर्स्ट लेवल पर आपको एनालिसिस दिखता है कि ये क्वेश्चन कितनी बार एग्जाम में आया, किस मार्क के लिए आया, ये अटेम्प्ट वाइज, ठीक है, इसके बारे में बात करता हूं। फिर इस चैप्टर के अंदर आपको एक इंडेक्स दिखती है। मैंने इंडेक्स में आपके रेफरेंस के लिए बहुत इजी करके रखा है। एडिशनल क्वेश्चन, जो मैंने एक्स्ट्रा क्वेश्चन लिए, जो मैंने बताया था कि आपको मैं सारे टाइप के क्वेश्चन देता हूं, एडिशनल क्वेश्चन, और जो इंस्टीट्यूट के क्वेश्चंस लिए वो कौन से कहां से उठाए, कौन से आरटीपी के, कौन से एग्जाम के, ये सारे रेफरेंसेस आपको दिए हुए हैं। एग्रीड? तो इंडेक्स में आपको क्या देखने को मिल जाएगा, क्वेश्चन कहां कहां से लिए है। हैप्पी? इसके आगे अगर आप देखोगे तो R one, R two, R three है। मेरा ऐसा मानना है कि तीन रीडिंग एक प्रश्न की, मतलब एक चीज की हो जानी चाहिए। ऐसा भी हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन बेसिक है, उसकी रीडिंग आपको ट्वाइस और थ्राइस नहीं करनी है, तो are to में आप कैंसिल भी कर सकते हो कि इसको दोबारा देखने की जरूरत नहीं है, ये डायरेक्टली are three में देखेंगे। सो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जब कसाब, मालूम है तुमको कसाब, राइट, जब उनके ऊपर केस हुआ और कोई भी वकील जिनको मैंने काम करते हुए देखा, बड़े-बड़े केसेस जैसे ब्राइबरी के या बड़े-बड़े करप्शन के केसेस, तुम्हें पता है ऐसा बोलते हैं कि चार्जशीट इतने पन्नों की फाइल हुई। चार्जशीट समझते हो? चार्जशीट इतने पन्नों की फाइल हुई। तुम्हें पता है वकील कैसे फाइट करता है? इतने बड़े-बड़े कानून, अपने से ज्यादा मोटी-मोटी बुक्स उनकी, उनसे ज्यादा रेफरेंसेस उनके, वो क्या करते पता है तुम्हें? वो जब केस लड़ने जाता है एक अच्छा वकील, वो पूरे केस के सारांश को एक समरी के रूप में आगे लिख लेता है, ओके, और उसके कुछ पॉइंट्स भी बना के रखता है, उसके कुछ सेक्शन के ये अब, आ, ये भी कर लेता है, उसके अंदर मार्किंग भी कर लेता है और उसको ओपन करके फिर उसके बाद में वो जज के साथ फाइट करता है। मैं कहां की बात कर रहा हूं? सुप्रीम कोर्ट की, जहां पर भाई साहब एक एक मिनट के वो पैसे चार्ज करते हैं। सर जी आपका तो कुछ भी नहीं है कोर्स उसके सामने। जब किसी को मौत के मुंह से बचाना है या किसी के ऊपर ब्राइबरी के चार्जेस को हटाना है या किसी के ऊपर चार्जेस लगाना है, मतलब जिंदगी और मौत के फैसले लिए जा रहे हैं जहां पर, वो आदमी जो फाइट करता है वो हर चीज पढ़कर नहीं करता है, वो उसके साइटेशंस, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख के रखता है और उसके बेसिस पर फाइट करता है। आपको एग्जैक्टली वही प्रोसेस फॉलो करनी है। आपको आज के लिए नहीं लड़ना है। तुम्हें पता है उसेन बोल्ट भागता है, राइट? कितने सेकंड भागा वो ओलंपिक्स में? 9 सेकंड भागा, 9.5 सेकंड भागा। 9.5 सेकंड भागने के लिए उन्होंने 5 से 6 साल मेहनत करी। तुम समझे नहीं समझे? उसेन बोल्ट को जानते हो ना सभी लोग, the fastest person on this earth, who runs very fast in Olympics. उस बंदे ने 9.5 सेकंड में 100 मीटर की मुझे लगता है रेस पूरी कर दी थी। 100 मीटर की रेस पूरी कर दी 9.5 सेकंड में।
बट इस साढ़े नौ सेकंड में भागने के लिए उन्होंने पूरे जीवन के पांच सात साल दिए ओलंपिक्स में जीतने के लिए। मैं आपसे भी यही बात कर रहा हूं कि सर जी आपकी लड़ाई आज के लिए नहीं है। आप ये दिमाग लगाओ कि एग्जाम के पहले आप अभी जाओ थोड़ी सी देर, एग्जाम के पहले एक दिन पहले हो, क्या कर रहे हो तुम, क्या प्रॉब्लम है सोचो। तुम्हारे पास अगर क्लैरिटी रही कि मुझे क्या पढ़ना है, बस यू आर क्लियर एग्जाम। तुम्हें क्या पढ़ना है और अगर वो पढ़कर चले गए तो तुम्हें यह बात पता है कि एग्जाम में जाने के बाद में वो चीजें तुम्हें तुरंत याद आएगी। तो एग्जाम में जाने के पहले आपको याद तभी आएगी चीजें जब उसके समरी नोट्स आपके पास होंगे। और समरी नोट्स आपके पास कैसे बनेंगे बेटा जी, वो अब बनाने हैं। और वो अब कैसे बनाने हैं, तो आपके पास पहले ये मार्किंग होनी चाहिए प्रैक्टिकल चैप्टर्स में कौन से कौन से क्वेश्चन मुझे देख के जाना है, राइट। और ये मार्किंग कहां से पता चलेगी, बड़ी इजी बात है। जब आज स्वप्निल भाई आए थे तो स्वप्निल भाई क्या कह रहे थे, रिवीजन करना हर रोज। तो मान लो आज मैंने क्वेश्चन नंबर वन किया, अब इस क्वेश्चन नंबर वन में शुरुआत में मैं कुछ डिक्टेशंस दूंगा कि इस क्वेश्चन में क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। नीचे दिख रहा है आपको वो बॉक्स, खाली बॉक्स है, देखो ये इधर बाबा खड़ा है एक, राइट, ये मैं ही हूं ऐसे, पहले मैं ऐसे दिखता था। सो, सो मैं आपको ये बता रहा हूं, इधर नीचे के लेवल पर आपको उस क्वेश्चन के बारे में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो लिख के दे रखना है। कुछ केसेस में मैं लिख दूंगा, कुछ केसेस में आपको लिखना है घर जाकर। तो जब आप इधर लिख लोगे उसके बाद में इधर ही मार्किंग करके रख देना कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं, और फिर इधर का फीडबैक पेज नंबर वन पर ले जाना। कळतंय का बोंबलतंय? अच्छा, जब भी मैं मराठी में बात करूंगा ना वैसे टाइम पास बात करता है ना, तो नॉर्थ इंडिया के लोग ऐसे भाव नहीं क्या बोल रहा है ये, टाइम पास। मैं ये बोल रहा हूं नीचे इस बॉक्स में लिखेंगे, क्या लिखेंगे, मला तुझी फ्रेंडशिप पाहिजे, हाँ मग काय, काय लि-, क्या लिखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस क्वेश्चन के, इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। फिर पूरा चैप्टर हो जाएगा खत्म एक दिन। फिर उसके बाद में इसको मेन पेज इंडेक्स पर ले जा सकते हैं क्या? अब जैसे ही तुम इस चैप्टर को खोलोगे तुमको मेन पेज पर दिख जाएगा कि कौन सी कौन सी चीजें करनी है कौन सी नहीं करनी है, उसको ओपन करना है और बात खत्म। एक चीज का फिर से ध्यान रखिएगा कि राजा बेटा जी हर एक चैप्टर को आपको रिवाइज करने के लिए डेढ़ से दो घंटे मिलेंगे एग्जाम के एक दिन पहले, और अगर आप वो करने में सक्षम हुए तो समझ लो कि आप जीत गए। और ये काम मैं करने वाला हूं क्लास में, राइट। एक टॉपिक का मैं बताऊंगा, फिर आपको करना है। जब कभी भी आंसर सॉल्व करेंगे तब आप कैसे लिखोगे, जैसे मान लो आपकी नोटबुक है तो उसमें ऐसा एक बॉक्स बनाने का, डिवाइड करने का, राइट, ऊपर लिखने का कि इस मॉड्यूल का कौन सा पेज है। सो जैसे मैंने लिख दिया यूनिट थ्री है, अब ये तो पता चल जाएगा, पेज नंबर सिक्स पॉइंट वन, और आपके सिक्स पॉइंट वन समझ में आ रहा है क्या? आई एम सॉरी यार, ये गलत लिख दिया मैंने, वो उधर लिखना दूसरी जगह। ये इस तरीके से बॉक्स करने के बाद में इधर लिख देंगे हम, आ, क्वेश्चन नंबर सिक्स पॉइंट वन, और ये कौन से पेज नंबर पर है, किसके, इस टेक्स्ट बुक के। ये कहां पर लिख रहे हो, आपके आंसर शीट में लिख रहे हैं, समझ में आ रहा है क्या रे झंडू?
सो इधर क्या लिखेगा भाई साहब कि मान लो कि ये कौन से पेज नंबर पर है, 12.1 पर है, ठीक है, या क्वेश्चन नंबर 6 हो गया ये, या क्लास वर्क 6 हो गया, जैसे भी आपको लिखना है। अब इसका रेफरेंस, ये नोटबुक का रेफरेंस, इधर पेज नंबर होंगे 222, ये रेफरेंस आपको लिखना है जो भी आपकी बुक में रहेगा, इसके लेफ्ट हैंड साइड पे पेज नंबर लिख देना 22। समझे नहीं पक्का क्या? इसका रेफरेंस इधर किसमें, नोटबुक में, और नोटबुक का रेफरेंस किधर, इधर। तुम बोलेंगे बाद में करेंगे, बाद में नहीं होता है, वो पेज नंबर अभी से लिखते रहने का। नोटबुक के सभी के पेज नंबर मार्क चाहिए मेरे को, तो उसका क्यों कर रहा हूं पता है क्या तुम्हें? तुम बोलोगे सर इतनी फालतू फालतू बातें क्यों कर रहे हो? अबे तुमको लास्ट डे में यही नहीं पता होगा क्या पढ़ना है, और मैं तुमको वचन दे रहा हूं रे, जूते निकाल कर मार देना अगर मैं गलत कर दूं तो। मैं तुमको ये वचन दे रहा हूं कि इस क्लास में हर एक बैठे हुए बच्चे को अगर वो रेगुलरली आए, ऐसा हो सकता है शायद कि पहले 10 दिन ना समझ में आए, बट उसके बाद में हर चीज समझ में आएगी। मैं वचन दे रहा हूं, आएगा मतलब आएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो जब आपको समझ में आएगी चीजें तो समझा तो दूंगा, बट आगे रिवीजन कैसे करना उसके लिए क्लैरिटी चाहिए यार, ब्लूप्रिंट चाहिए, क्या पढ़ के जाना है क्या सर एग्जाम में, और वो पढ़ के जाओ, बात खत्म, इजी, उससे ज्यादा आप और कुछ नहीं कर सकते। पॉइंट क्लियर क्या? सो ये देखो, मैं वापस से जब करूंगा तब आपको कल बताऊंगा, जब भी हम क्वेश्चन सॉल्व करने जाएंगे। सो क्वेश्चन में नोटबुक का रेफरेंस, नोटबुक में क्वेश्चन का रेफरेंस, सही यस, ऑलराइट। सो ये हो गई नोट्स के बारे में बात। आरटीपी मॉक पेपर सारे कवर हो जाएंगे, the answer is yes. की नोट्स इस तरीके के होंगे, देख लेना आप। हाँ ठीक है, नेक्स्ट टेस्ट सीरीज है आपकी। टेस्ट सीरीज कितनी होंगी आपकी? 5। टेस्ट सीरीज पहले महीने कोई नहीं है टेस्ट सीरीज, बट अगर आप ये सोचोगे कि जब टेस्ट सीरीज होगी तब मैं पढ़ाई करूंगा, गेला उड़त मग, फिर नहीं होती टेस्ट सीरीज, फिर फटेगी। मेरे पास कोई भी बच्चा क्लास में रिक्वेस्ट नहीं करेगा, मतलब तुम करोगे फिर भी जलीलता पे उतरोगे, बट हाथ जोड़कर विनती है, मैं आज ही बता रहा हूं, तुम्हारी टेस्ट सीरीज शुरू होने वाली एक महीने के बाद, और उसके बाद में हर अल्टरनेट संडे को आपकी एक टेस्ट रहेगी, हर अल्टरनेट संडे को एक टेस्ट रहेगी, मतलब अगले 2 महीने में 4 टेस्ट रहेगी, एक महीने के बाद एक, और उसके बाद में हर अल्टरनेट संडे, मतलब एक वीक में, ए, सॉरी, एक महीने में अगर 4 वीक्स आते हैं तो आपके 2 संडेज को टेस्ट होगी, राइट, एक महीने के। तो ऐसा करते हुए आगे सवा तीन महीने के आसपास होगा, एक आध संडे स्किप भी कर दिया तो ठीक है, तो साढ़े तीन महीने में आपकी सारी टेस्ट कवर हो जाएगी। टेस्ट लिखना कंपलसरी है, the answer is a big yes. You will flunk in your exam if you are not giving the test. Test लिखना बहुत मैंडेटरी है, मतलब जितना मैंने पढ़ाना मैंडेटरी नहीं है उतना टेस्ट लिखना मैंडेटरी है। Test is like learning a cycle, कि मैंने आपको सिखाया उसके बाद में चलाकर दिखा। Test is like a swimming, कि मैंने आपको बताया इस तरीके से हाथ मारने का, उसके बाद में कर कर दिखा। तुम डायरेक्टली अगर एग्जाम में करोगे तो भाई साहब जरूरी नहीं कि आपको आएगा। और इस फीचर को सबसे ज्यादा मिसयूज करते आए बच्चे आज तक, इतने लेथार्जिक रहते बच्चे, टेस्ट लिखते नहीं है। और मैं आपको वचन दे रहा हूं सर, मैं दोनों तरफ से वचन दे रहा हूं, टेस्ट लिखोगे तो तुम्हारे पास होने के चांसेस बहुत ब्राइट है, और टेस्ट नहीं लिखोगे तो फेल होने के चांसेस भी बहुत ब्राइट है। I give you the remarks both the ways. So हो सके तब टेस्ट लिखना। अच्छा, टेस्ट लिखते हो आपके साथ में जीवन में बहुत सारी चीजें होगी, जैसे त्योहार गणपति दिखेगा तुम्हें, गणपति नहीं रहेगा उस समय, मुझे लगा दांडिया दिखेगी, दिवाली, दिवाली तक तो मैं भी नहीं लूंगा सर, ऐसा मत करो, दीपावली पर मैं भी नहीं लूंगा, पर तुम्हें दांडिया दिखेगी। तुम्हें ऐसा लगेगा मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। तुम्हें लगता है सर तो एकदम निर्दयी हो गए, पत्थर दिल हो गए, उनको दिवाली होली इनसे कोई लेना देना नहीं है। नहीं बेटा, मैं तुम्हें बताऊं, यहां पर क्लास में ऐसे भी बच्चे रहेंगे जिनको लेना देना होगा, जो हर रोज रेगुलरली आएंगे, टेस्ट भी देंगे, और वही बच्चे आगे जाते हैं। मेरे क्लास में एक बच्चा था सर, उसकी मम्मा बर्तन धोती थी, और मैं इसकी कसम खा के बता रहा हूँ, कुछ झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं ऐसा काम नहीं करता, मैं जो इधर बोलूँगा सच बोलता हूँ। तो बर्तन धोती थी, CA बन गया। CA बनने के बाद शेयर मार्केट में दिमाग चला, छापता है पैसे वो, education उसको कहाँ से कहाँ ले गई सर, 3 घर ले लिए उसने। आपसे कितनी उम्र में बड़ा रहेगा, आप 18 के होंगे, वो 27 का होगा मैक्सिमम, बट इतनी कम उम्र में, and he started after BCom, but created that kind of a massive wealth. जहां पर आर्टिकलशिप किया ना, उसी के प्रिंसिपल से पैसे बोरो करके शेयर मार्केट का भी काम शुरू किया और किसी और एक जगह पर भी काम किया, और उसने पैसे दिए उसके प्रिंसिपल ने कि उसको पता है लड़का बहुत भारी है। तो आप करोगे या नहीं करोगे, बट इस क्लास में कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो करेंगे और वो आगे जाएंगे। CA में मेजॉरिटी बच्चा फेल होता है, माइनॉरिटी पास होता है। जब तक तुम मेजॉरिटी के जैसे बिहेव करते रहोगे तब तक तुम फेलियर को अट्रैक्ट करते रहोगे, और जो माइनॉरिटी बच्चे हैं ना वो आपको दिखेंगे भी नहीं, जो पढ़ाई करने वाले होंगे ना, क्योंकि वो दिन भर पढ़ाई में लगे रहेंगे, और तुमको एडवाइस देने वाले मैक्सिमम वो बच्चे रहेंगे जो फुकटे हैं। तुम कभी मेरे को ढूंढते आ जाना, स्वप्निल सर को ढूंढते आ जाना, अंकिता मैम को ढूंढते आ जाना, पूजा मैम को ढूंढते आ जाना, हर्षद भाई को ढूंढते आ जाना, नहीं मिलेंगे तुमको, क्योंकि हम बिजी रहते हैं, दिखावा नहीं करते, जेन्युइनली बिजी रहते हैं। अरे हो, मेरे को जितने लोग मिलने को आते हैं, they have to come along with an appointment, तुम्हें से मिलना मुश्किल है, बट तुमको वो लोग बहुत फ्रीली मिलेंगे जो वेल्ले है, और तुम्हें लगता है क्या भारी बोलता है यार ये, इसके एडवाइस लेता हूं और फिर ऐसे करता हूं, समझ लेना उधर से 12 बजना शुरू। आशा करता हूं कि आप CA के लिए जो कुछ भी सुनना है करना है, अगर आपके माता पिता CA तो उनकी बातें सुनना, और अगर नहीं तो जाके कहीं दूसरे CA से बात करना या कहीं से जो कुछ है उसका लेवल उनसे पूछना, नहीं तो क्या है कि आपके डिसीजन गलत होने के चांसेस बहुत ज्यादा है। आशा करता हूं कि ये बात समझ में आई। कळा गया? हे कुठपर्यंत झाला आपला टेस्ट सिरीज? हे सुनना संतोष, अच्छा वीडियो बैकअप लेक्चर, मुझे पता है कि, आ, कुछ बच्चों को जेन्युइन प्रॉब्लम्स भी होती है, तबीयत खराब हो गई, कुछ हो गया, there are many X Y Z factors which are there, so you will be provided with the video backup lectures, right. और ये वीडियो बैकअप लेक्चर्स आपको मैं बता रहा हूं, it is just a, ये क्या वो हर्षद को पूछ कहां पे, so it is just a you know privilege, it's not a right. ये मैं आपको इसलिए दे रहा हूं ताकि आपको प्रॉब्लम से जाना ना पड़े। बट तुम अगर बोलोगे कि नहीं सर मुझे हाँ, वीडियो लेक्चर्स में शिफ्ट होना है, करवा दूंगा सर, बट आप फेस टू फेस के पैसे भरकर फिर उसमें शिफ्ट होने में क्या सेंस है सर?
वाले आए तो मैं यहाँ के।
हाँ तो करना, तो क्या फायदा उसका, समझ में आया कि नहीं है? तो इसके लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, वीडियो लेक्चर्स का बैकअप है, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है ना, मैं पहला बंदा रहूंगा, मैं बोलूंगा हंड्रेड परसेंट हेल्प होएगी। मेरे को एक बार आकर मिलना, और आपको दस जगह चक्रे करने की मेरे को अच्छा नहीं लगता है एक बार आने का, क्योंकि तुम्हारे वजह से मैं आज जहां पर हूं वहां पर हूं। मेरे सारे सक्सेस के रास्ते तुम्हारे से होकर गुजरते हैं, तुमको साइड में निकाल कर मैं आगे नहीं जा सकता, मैं तुम्हारे साथ ही रहना चाहता हूं। तुमको प्रॉब्लम रहेगी मैं करूंगा, but as a father figure I am again saying you कि तुम वीडियो लेक्चर पर शिफ्ट हो रहे हो तो कहीं ना कहीं तुम भाग रहे हो, तुम फेस नहीं कर रहे हो प्रॉब्लम को, और ये तुम्हारे साथ होगा। सो वीडियो लेक्चर्स का बैकअप है, हर लेक्चर जो होता है वो रिकॉर्ड होता है, इधर टू पॉइंट टू मतलब फोर्टी फाइव मिनट्स में मेरा जनरली अपलोड हो जाता है और हो जाएगा। सो आपको पढ़ने को मिल जाएगा सारा चीज बैकअप। पर मैं क्या बोल रहा हूं सर, बैकअप क्या है, सेकेंडरी होना चाहिए, प्राइमरी क्या फेस टू फेस। आपको दोस्त मिलेंगे, दोस्त से बात करने को मिलेगा, इधर एक्सप्रेशन मिलेगा, ठीक है थोड़ा मुश्किल जाता है, बट आप लाइफ में टफ भी तो हो रहे हो ना यार, सॉफ्ट होकर क्या करेंगे, टफ भी तो बन रहे हैं ना, लोगों के साथ में जीना पड़ेगा। जब कॉर्पोरेट में जाके काम करोगे सौ लोगों को हैंडल करना पड़ेगा, सौ लोग अलग अलग बातें करेंगे, और जब अलग अलग बातें करेंगे उनको हैंडल करने वाला भी तो व्यक्ति बराबर बनना चाहिए यार। आज मेरे को कितने सारे लोग आकर बातें करते, अगर हॉस्टल में नहीं रहता ना तो आज इधर नहीं पहुंचता मैं, क्योंकि उधर टफ बना मैं, तो आप इधर टफ बन रहे हो। बट फिर भी I am again telling you, अगर आपको प्रॉब्लम है मैं आपके साथ खड़ा हूं, लेक्चर मिल जाएंगे, और वीडियो लेक्चर बैकअप आपको बाय डिफॉल्ट मिलता है, they will send you the mail और उसमें बैकअप मिलता है। अब कई सारे क्लासेस वाले ही करते हैं कि हम हंड्रेड परसेंट बैकअप देते हैं, ऐसा नहीं कि मैं नहीं दूंगा, मैं भी दे दूंगा, बट अपने दिल से पूछो, जब हंड्रेड परसेंट बैकअप दिया जाता है तो तुम क्लास में आना रूटीन में नहीं रहता है, तुम रेगुलर नहीं आते हो, तुमको वो एक मिल जाता है कि हाँ गया तो चलता है, नहीं गया तो चलता है। सो, बाकी मैं आपको बता चुका हूं कि आपको चाहिए हंड्रेड परसेंट मिलेगा, but at the same time it is in your interest that you come down to the class because you have paid for face to face. अबे नहीं तो फिर पेन ड्राइव बाय करना वो सस्ता है उससे, और यही में इधर का ही रिकॉर्डिंग उधर भी जाता है, यही बुक्स है। जब करना ही था तो फिर माँ बाप को इतना जिद कर कर आके उधर से भागते दौड़ते इधर क्यों आए फिर? असल कौन सी कौन सी जगह पे रह रहे हो? तुमने देखा घर कितना आलीशान तुम्हारा, और इधर कैसे एक बेड दिया उसके इतने पैसे मांगे हैं। आशा करता हूं आप समझे इस बात को, है ना। सो वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे, marathon lectures as usual we provide every time, agreed? And, uh, हे काय all the best for your studies. ये है क्या हर्षित? नमस्ते मैम साहब। नहीं मैं बंद नहीं कर रहा है, अरे वो मेरे बच्चे रहे, अभी हो जाते शैतान सब। टेलीग्राम ग्रुप का, अरे ये बात कैसे भूल गया मैं, तूने याद नहीं दिलाया यार। ए भाई इस बार सुनो ना, फेस टू फेस बैच के बच्चे कान खोलकर सुन लो, सभी के मोबाइल में, किसके पास मोबाइल नहीं है इधर?
अच्छा, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके पास स्मार्टफोन नहीं है? स्मार्टफोन नहीं है आपके पास? I love you sir, sir trust me I love you. मतलब तुम इन पूरे इसमें ना भगवान तुम ही है एक अकेले, क्योंकि तुम है ना अभी तक मासूम हो, टेंशन मत लो, तुम्हारे लिए मैं काम करेगा, ओके? बाकी के और कौन? हाँ, तो सबके पास स्मार्टफोन है, good. But actually he smart, we are all dumb, but any which आना डार्लिंग, <coughs> मेरी डार्लिंग आई रे, एक बार ताली बजाओ यार, ताली में मजा ही नहीं आ रहा यार तुम्हारे। हे आमचे रॉकी भाई आहेत। आ, आ, मैंने भी जैक लगाया कि मैं भी मूवी में थोड़ी सी एक्टिंग करने वाला हूँ इनके साथ, so he is gonna plan doing that any which is. और बजट बन गया अभी, सेट ने इतने पैसे कमा लिए, सो लो बजट है movie, but we are shooting it, तुम भी आ जाना। सो <clears throat> Harshad sir को मैंने आज बुलाया इधर क्योंकि, आ, <clears throat> you know Harshad भाई has been doing fantastic great, uh, in terms of costing. कितने बच्चे मेरे से फाउंडेशन पढ़े? Thank you. सो जो जो बच्चे फाउंडेशन पढ़े या जो ऑनलाइन लाइव पर मुझे देख रहे कर रहे, या थोड़े दिन में तुम भी समझ जाओगे, मेरी एक खास बात है, मैं ये मानता हूँ कि मेरे लिए तुम इंपॉर्टेंट हो ज़्यादा, anyone else is secondary. So I have never said about my classes कि you join my classes and all, no. But क्या होता है कि कई बार, इस बार मेरे को ऐसा हुआ कि majority of the students came up and, uh, started asking कि सर कॉस्टिंग कहाँ लगा है। I generally don't, uh, recommend anyone कि तुम इधर लगा लो उधर लगा लो, मैं नहीं करता हूँ काम। बढ़िया, हर्षद के साथ में लकी गो राउंड में एसपीसी में ही हूँ, तो I have seen him how he has been working very hard on costing, what all he has done for the costing and what all the students are telling about him as well. So मैं आप सभी लोगों से बस यही बताऊंगा कि, uh, he has put in lot of efforts. आप एक बार चाहो तो कंसिडर ज़रूर करना। It's not a kind of a stuff just because कई सारे स्टूडेंट्स आए और मुझे पूछते हैं, कई के पेरेंट्स भी आए, कॉस्टिंग का समझ में नहीं आ रहा है, कॉस्टिंग का क्या करने का। सो I said कि okay I tell this in this class. तो फिर मैंने हर्षद भाई को इसलिए बुलाया, तो मैंने पूछा भी ना इसको कि हर्षद क्यों नहीं आया अभी तक। सो कौन है क्या उधर के सब इधर आ गए, क्यों क्यों हर्षद को देखने क्या तुमको? मैं बोला ना क्या फैन फॉलोइंग है, बोले ए, नहीं दिखा चलता है यार, कैसा आदमी है ये।
अबे ऐसा कब हुआ मेरे क्लास में, ऐसा भाग भाग के आ रहे पब्लिक, मुझे चाहिए। <laughs> So Harshad is a fantastic person any which ways. So yeah, uh, I was just trying to tell you कि you can, uh, think about the costing classes which are there after this. Uh, इसके बाद में ही ना भैया? हाँ, हाँ। सो कॉस्टिंग के लेक्चर इसके बाद में you can consider that as well. And is a fantastic teacher, a great energy. और पुणे अगर एंजॉय करना है तो इनकी आँखों से एंजॉय करो, you love it. Because, uh, मैं, मैं इसका बहुत दिल से धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि भाई ने जो मेरे लिए किया, मेरे को गाइड किया कहाँ पे जाने का, कौन से क्लब में जाने का। तो अरे मैं कितना भोला लगता था मतलब पहले, तो मेरे को पूरा का पूरा है ना ऐसा रिवैम्प कर दिया, पूरा चेंज कर दिया। And one of the reason was, मतलब हाँ ये बात भी मैं भी कमीना था, मैंने हर्षद और स्वप्निल भाई दोनों को बोला, एक बार बोला यार हर्षद भाई यार कभी मैं डिस्क में नहीं गया यार, मेरे को डिस्क में जाने का है। तो इसने वो मूवी देखी थी, बहुत मजाक उड़ाया था उस समय, वो मुन्ना भाई एमबीबीएस में। <laughs> तो ऐसे सर मैं आपको लेके जाऊँगा बोले, and then he said me कि which all places I can go for you know dancing and all, and I tell you. इतना जिंदा दिल आदमी है ना ये, मतलब यार मैं इसका टेन परसेंट नहीं जी पाता है, क्या जिंदा दिल आदमी है। मतलब ये साला बच्ची को भी उतना ही टाइम देगा, क्लासेस में भी उतना ही टाइम देगा, जिम को भी उतना ही टाइम देगा, फिर हम पर प्रेशर आता है। ये मैं आज आपको बता रहा हूँ इसके साथ, वहाँ मेरे जैसे लोगों का यार मैं सुना प्रेशर आता है। But then yeah he is a great fantastic guy and I asked him to come to you, so will just speak to you for some time, that's fine right with you? नहीं तो भी वो बोलेगा। <laughs> मैं प्रेम से पूछा, ये ले भाई तुझे दूँ क्या माइक?
Hello, mic check. Hi guys, good evening. Energy, energy, energy. Good evening guys. चलो तो, uh, many many congratulations first of all कि आप लोगों ने, uh, फाउंडेशन, uh, क्लियर किया है।
ए मैंने देना भूल गया, मेरी तरफ से भी कॉन्ग्रेचुलेशन, मैं भूल गया, सॉरी मैं भूल गया सर, आज बोला ही नहीं मैं।
<laughs> Because जो रिजल्ट जो यूजुअली लगता है और इस बार जो इंस्टीट्यूट ने जो रिजल्ट लगाया है और उसमें अगर आप बच्चे पास हुए हो तो you guys have done a very commendable job and you should be proud of. But उसी के साथ जब कहते हैं ना कि एक बैटल जब ख़त्म होता है तो दूसरा बैटल जीतना उतना ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नहीं तो लोग क्या कहते हैं कि भाई इसका जो फर्स्ट बैटल जो ये जीता है ना, it was just by luck, just by fluke, just by chance. और मैं यहाँ पे जितने भी बच्चे बैठे हैं जो ऑनलाइन में भी सुन रहे हैं, मैं तो ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि सर ये जो रिजल्ट लक के साथ नहीं था सर, इस पे पीछे बहुत मेहनत थी। सही है ना? यस सर। सो बस यही एक, uh, इंटेंशन है।
अरे सब पोल खोल दी अभी थोड़ी देर पहले, ये अभी तेरे सामने आप बोल रहा, हाँ ऐसा कुछ नहीं था।
सो, uh, यही है कि जब ये नेक्स्ट बैटल है तो we have to you know gear up, work more hard, बहुत मेहनत करना है और लाइन के उस पार जाना है, right? And you know the last stage, then it is CA final. But इस दौरान बहुत, अ, चीज़ें आपको करनी है, बहुत मेहनत करनी है एंड, uh, इसी के दौरान एक राइट गाइडेंस और एक राइट सपोर्ट और एक, अ, लाइक ऑल राउंड अगर आपको एक कुछ सपोर्ट मिल जाता है, so the journey becomes very much enjoyable, very much happening and fun loving, right? So it is being last 4 years I have been teaching costing. ऐसे मैं 10 साल हो गए मैं पढ़ा रहा हूँ। मैं I am a teacher by profession since last 10 years, right? Uh, जब से पढ़ाना स्टार्ट किया तब से इकोनॉमिक्स और audit पढ़ा रहा हूँ, और आप लोग पढ़े ही होंगे ना इकोनॉमिक्स, नहीं? So, uh, you guys, uh, may be aware, uh, how I teach, and, uh, in last 4 years, uh, I have, uh, started, you know, last चा-, 4 साल हो गए मैं कॉस्टिंग भी पढ़ा रहा हूँ। और, uh, पढ़ा मतलब कैसे रहा हूँ कि I, I am always a believer that your action should be more louder than your words, क्योंकि मैं अगर सिर्फ बोलूँगा, राइट, तो ये होता ही है ना कि यार जैसे आनंद सर ने, thank you very much first of all Anand sir कि आपने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया बोलने के लिए। बट टू बी ऑनेस्ट फिर आप लोगों को भी ऐसा लगेगा कि यार ये तो इनका घर का बंदा है तो सर बोलेंगे ही करके, राइट? सो इंपॉर्टेंट इज कि whenever, when, when I started teaching costing from my first batch itself till today, and I feel very blessed, I have consistently produced rankers not only in audit but also in costing. Last batch में जो अभी result आया, 5% was the ICAI result for intermediate, right? The students studied costing from me. There were 3 to 4 students who secured all India rank who studied costing from me, and the highest was 95. Costing में highest 95. तो जब डाइस पे हो ना, तो आप बता रहा हूँ कि मेहनत भी बहुत करवाऊंगा आपसे, मज़ा भी उतना ही कराऊंगा आपको, और वो ऑल राउंड क्लासेस होंगी। So if you, you know want to experience something great, something different, you guys are most welcome, and you know I'll be very much happy to teach you guys.
Six सुनो ना, ये because ये बात बताना ज़रूरी है कि क्या है इनका डिसीजन मेकिंग कैसे होता है मुझे पता है। एक्चुअली होता क्या कि, अ, audit के बारे में ही would have never come and spoken about that, but because audit में एवरीवन नोज यार 10 साल हो गए। जैसे अभी इकोनॉमिक्स में भी आपको आइडिया नहीं है, आपने सर्च किया आपको मिल गया। अब होता क्या है ना कि generally when you are only for, uh, 4 years and all, so आपको जो बताने वाले लोग हैं वो कम है। तो मुझे ऐसा लगा कि मैंने हर्षद को भी बोला कि मुझे ऐसा लगा कि जो तेरी चीज़ का फ़ायदा है वो सिर्फ ऑल इंडिया लेवल के लोगों को क्यों मिले, क्योंकि कई सारे लोगों को ऐसा है कि उनको आइडिया ही नहीं है।
कि क्योंकि क्यों आइडिया नहीं, क्योंकि नो, जो अगर मान लो 4 साल से ही तुम पढ़ा रहे हो तो you have not gone there, so when you have not gone there you don't even are aware about it. But because I am staying with him and I have seen his studies and all, he is doing great. So I am just trying to tell you कि in case you have got a confusion about the costing, अगर क्लियर है तो मेरे को कोई वांदा नहीं है, मैं this is not an, uh, solicitation नहीं है, but yeah in case you have a confusion you should give a try. That's what I am just trying to tell you, that's it, और कुछ नहीं है ना। I hope you people understood this.
So thank you very much guys, है ना, have a great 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 evening, है ना।
Yes. अच्छा, एक, uh, सिलेबस में एक चेंज भी हुआ है अभी, तुम सभी लोगों को बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट चेंज है ये, ध्यान से सुनना, कान खोलो। सो इंस्टीट्यूट अभी ओरल एग्जाम भी लेने वाली है intermediate के बाद में, हाँ, तो इसलिए अच्छे से पढ़ाई करना पहले ही। ओरल एग्जाम होगी तो लिख कर तो तुम फेंका फेंकी करके आ सकते हो, but oral exam, so oral exam जब होगी ना तो वो आपको सच में मतलब क्या है, हेड़ा है क्या भाई, पढ़ लियो अच्छे से, वो ओरल एग्जाम पूछने वाले उधर, समझे क्या? अच्छा ठीक है, थोड़ा सा चेंज करते हैं, प्लानिंग में है, प्लानिंग में है। और जिन जिन बच्चों ने अभी बोल रहे हैं ना फाउंडेशन पास हुए उनका भी ओरल होने वाला है, और अगर ओरल में पास नहीं हुए तो डिग्री वापस लेके जाएंगे वो, तो, तो इसीलिए पढ़ाई अच्छे से करना। समझ में आ गई बात ध्यान में? अच्छा, कोई क्वेरीज बच्चों, किसी को कोई क्वेरीज? किसी को क्लास के बारे में कुछ पूछना है कि सर क्लास कैसे होएगी, क्या होएगा, कुछ पूछना है किसी को? कोई क्वेरी नहीं है? हाँ हाँ यार, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा, वेरी गुड। अरे हॉलीडे का सुन लो, दीपावली आपकी अक्टूबर में कब है एक बार बता दो, क्योंकि बाहर के लोग हैं ना। मेरे हॉलीडेज बता रहा हूं मैं आपको, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर 15, 23 संडे, राइट बेटा? सो मेरे हॉलीडेज 110% आपको मिल जाएंगे। 17 से तो 100% है, 17 तारीख, 17 अक्टूबर भी है। अभी और रेलवे ट्रेन के टिकट्स नहीं मिलेंगे इसलिए बता रहा हूं। 17 अक्टूबर से आपको मेरे हॉलीडेज 100% है। और कितने दिन रहेंगे? कम से कम 7 दिन रहते हैं, सेवन, सेवन डेज। सो कम से कम 7 डेज हो जाएंगे। Is that okay? और जिन लोगों को टिकट नहीं मिल रहे तो मैं आपको अभी वचन दे रहा हूं मेरा अकाउंट्स का, आगे पीछे बना लेना, टेंशन नको लेना, क्योंकि दीपावली के 1-2 दिन पहले तक मैं यूट्यूब पर लेक्चर लूंगा, बट इधर से परेशान होकर मत जाना, क्योंकि मुझे पता है यार क्या क्या प्रॉब्लम होती है बच्चों को। सो 1-2 दिन पहले मैं यूट्यूब पर चला लूंगा तो आपको लेक्चर वहां पर भी जाने के देखने को मिल जाएंगे। Is that okay? उस समय मेरा टॉपिक का भी प्लानिंग कुछ इस, इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको प्रमोट कर रहा हूं एब्सेंट रहो, नहीं, अरे इल्ले, अरे साले कमीने, मेरे अच्छी बातों का है ना बुरा मतलब मत निकालना। मैं उस समय टॉपिक भी इस तरीके से प्लान करूंगा जो ज्यादा डिफिकल्ट ना हो। करता है ठीक है, तो फिर, आ, प्रेम से बाय बाय बोलो। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, बाय बाय।
अरे हाँ, एक और बात बता रहा था, आज एडमिशन ओपन रखे एसपीसी में, आज एक दिन के लिए अकाउंट्स के लिए, अगर किसी को लेना है तो आज ले लियो, ठीक है? Thank you. Books आ गई है ना? बुक्स क्यों नहीं दे रहे इनको? हाँ मैं पूछ के बताता हूँ, ये बुक्स का क्या पूछ के बताना, बुक्स क्यों नहीं दे रहे? संडे को छुट्टी रहेगी मेरे, संडे को मेरा 99% हॉलीडे रहता है, संडे में लेक्चर नहीं लेता, Sunday I won't take lecture. क्या बोल रहा है? गणपति के दिन कोई छुट्टी नहीं है, विसर्जन के दिन 2 दिन छुट्टी रहेगी। गणपति तो इधर भी बैठते हैं ना यार, आएँगे हम, इधर भी बैठते हैं हम, आएँगे भी। और नहीं यार गणपति के दिन मतलब गुरुकुल में बैठते हैं, बहुत जोरदार मजा आता है।